नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
Study for civil services के मंथली current affairs के वीडियो में आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से November 2020 मंथ के सारे के सारे इंपॉर्टेंट current affairs को हम डिस्कस करेंगे, पहले section wise news के माध्यम से और फिर हम डिस्कस करते हैं इसको हमेशा की तरह mcqs के माध्यम से। तो आइए चलिए यहाँ पर शुरुआत करते हैं। Study for civil services के वैसे सारे वीडियोस फ्री हैं, आप सभी जानते हैं, लेकिन कुछ हमारे स्पेशल कोर्सेज चलते हैं अलग अलग एग्जाम्स के लिए, जैसे यूपीपीसीएस प्रीलिम्स और मेंस के लिए, यूपी ट्रिपल एस सी के विभिन्न एग्जाम्स के लिए, bpsc प्रीलिम्स और मेंस के लिए। हमारे प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आप इन दो नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं कभी भी। सबसे पहले एग्रीमेंट्स के बारे में बात करेंगे यहाँ पर। इसमें जब भी, भी समझौते में हमें क्या चीज़ पता होनी चाहिए, बस ये कि समझौता किन दो लोगों के बीच, किन दो एंटिटीज़ के बीच हो रहा है और किस लिए हो रहा है, बस यही हमको याद करना होता है इसमें। तो आईबीएम और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने डिजिटल सर्विसेज के लिए समझौता किया है। तो इसमें जो है हमको थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि कौन किसको सहयोग कर रहा है किस बारे में, मतलब आईबीएम की एंटिटी क्या है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन क्या करता है, ये पता होना चाहिए कि कौन किसको सहयोग देगा। तो डिजिटल सर्विसेज के लिए समझौता किया है, मतलब डिजिटल सर्विसेज जो है आईबीएम देगा और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लेगा, ये आपको पता होना चाहिए इसमें। तो आईबीएम सर्विस जो है Indian oil one mobile app और पोर्टल जो है विकसित करके देगी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन को, जिससे उनका जो ग्राहक संबंध प्रबंधन है, जिसको कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट बोलते हैं, उसमें सुधार लाएगा Indian oil, Indian oil corporation इनके साथ जुड़ करके। बस इतना ही आपको याद रखना है। इंडियन ऑयल ने आईएससी के साथ भी समझौता किया है, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेस के लिए हाइड्रोजन जनरेशन तकनीक विकसित करने के लिए समझौता किया गया है। हाइड्रोजन जनरेशन तकनीक का उपयोग करके ईंधन सेल ग्रेड हाइड्रोजन का उत्पादन किया जाएगा और इसका जो पहला प्रदर्शन होगा, मतलब इस तकनीक को जहाँ, मतलब जहाँ पर दिखाया जाएगा सबसे पहले, वो जगह है हरियाणा के फरीदाबाद का जो इंडियन ऑयल्स का आर एन डी सेंटर है, वहाँ पर ये प्रदर्शित करेंगे इसको, हाइड्रोजन जनरेशन टेक्नोलॉजी को। ठीक है, तो इसमें पूछ सकते हैं कि किस लिए समझौता किया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेस ने और इंडियन ऑयल ने। ठीक है, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका hydrogen generation and purification technology. Virtual तौर पर आयोजित हुआ था भारत इटली द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन, यानी कि इंडियन इटली या Indo Italian virtual bilateral summit 2020। Virtual है तो हमारा यहाँ पर एक काम आसान हो जाता है कि यहाँ पर कोई वेन्यू नहीं रहेगी कि कहाँ पर सबमिट हुई, क्योंकि ये वर्चुअल मोड में हुई थी। तो शिखर सम्मेलन में भारत की तरफ से हमारे प्रधानमंत्री और इटली की तरफ से वहाँ पर जो आ, ये ग्यूसेप कॉन्टी हैं वो शामिल हुए थे। और यहाँ पर कोविड नाइन्टीन महामारी सहित आम वैश्विक चुनौतियों से निपटने के लिए इंडिया और भारत, इंडिया सॉरी इंडिया और इटली क्या सहयोग करेंगे, इस पर प्रतिबद्धता जताई गई थी। सिंपल है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, इसने इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए एयर ये समझौता किया है। एनटीपीसी की एक सहायक कंपनी जो है एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड, इसको एन डबल वी एन बोलते हैं, इसके साथ समझौता किया है। इसमें क्या किया जाएगा, तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया क्या करेंगे कि ये विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड है, इनको पर्याप्त भूमि और संसाधन देंगे जिससे रूफ टॉप स्पेस प्रदान किया जाएगा इनके द्वारा। मतलब एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया अपना रूफ टॉप स्पेस देगी जिस पर विद्युत व्यापार निगम जो है ऊर्जा संयंत्रों को स्थापित करके कैसे ये संभावना तलाशेगा कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ज़्यादा से ज़्यादा हवाई अड्डे अब 100 परसेंट सौर ऊर्जा से संचालित किए जाएं। ठीक है, हमसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सोलर एनर्जी डेवलपमेंट काफ़ी पूछता है यूपीपीसीएस खासकर अपने प्रीलिम्स पेपर में, आपने नोटिस किया होगा। इससे पूछ सकते हैं कि भारत में जो पहला 100 परसेंट सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला हवाई अड्डा कौन है इसी संदर्भ में, तो कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसका नाम आपको याद रखना है। और ये जो इस समय जो मतलब ये समझौता हुआ, इसका पर्पस ये है कि कोची की तरह और भी एयरपोर्ट जो है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ये विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड के साथ मिलकर के डेवलप करेगी। ये है कुल मिलाकर के। तो शुरुआत में विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड तमिलनाडु और राजस्थान में हवाई अड्डों की परियोजना की संभावना पर काम करेगा कि कैसे मतलब यहाँ के तमिलनाडु और राजस्थान के हवाई अड्डों को 100 परसेंट सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला बनाया जा सकता है। ठीक है, बाकी डिटेलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हमसे पूछ सकते हैं कि इस समझौते के तहत सबसे पहले कहाँ पर काम किया जा रहा है, तो राजस्थान और तमिलनाडु में। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये थोड़ा सा बड़ा इसलिए आपको लग रहा है क्योंकि हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। वैसे न्यूज़ छोटी छोटी है, बहुत सिलेक्टेड है और यूपीपीसीएस, स्टेट पीसीएस, बीपीएससी के लिए खास करके हमारे करंट अफेयर होते हैं। हालांकि अन्य जितने भी एग्जाम हैं अगर उनसे पैटर्न मैच होता है तो आप यूज़ कर सकते हैं। हमारे करंट अफेयर्स फोकस्ड होते हैं स्टेट पीसीएस प्रीलिम्स को लेकर। अगला समझौता इंपॉर्टेंट है एसडीजी को लेकर है। एसडीजी भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर होता है यूपीपीसीएस के एग्जाम्स में। यूएनडीपी और इन्वेस्ट इंडिया ने समझौता किया है एसडीजी इन्वेस्टर मैप डेवलप करने के लिए, जो हमारे यहाँ पर करीब छः क्रिटिकल एसडीजी इनेबलिंग सेक्टर्स हैं, उनमें 18 इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे एक्सप्लोर किया जा सकता है, इसका एक मैप बनाया गया है। ठीक है, तो हमसे प्रीलिम्स से एक क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि बताइए यूएनडीपी के साथ मिलकर के किसने ये मैप जो है डेवलप करने का प्रयास किया है, तो उसका आंसर हो जाएगा इन्वेस्ट इंडिया। ठीक है, अपॉइंटमेंट्स के बाद यहाँ पर आ जाता है, आ, मतलब ये अपॉइंटमेंट्स का सेक्शन यहाँ पर एग्रीमेंट्स के बाद अपॉइंटमेंट्स हुए हैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट NOVEMBER में। NOVEMBER और दिसंबर काफ़ी महत्वपूर्ण है बीपीएससी वालों के लिए, आपको बता दिया जाए। बीपीएससी 66 की जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप NOVEMBER मंथ का करंट अफेयर 2020 का और अक्टूबर मंथ का करंट अफेयर, अगस्त मंथ का करंट अफेयर और सितंबर का मिस नहीं कर सकते हैं। आधे सवाल इन्हीं महीनों से होंगे, हालांकि करंट अफेयर जो है आजकल हर एग्जाम में पिछले 12 महीनों के पूछे जा रहे हैं। एक पैटर्न मुझे देख समझ में आ रहा है कि पहले ऐसा होता था कि सारे करंट अफेयर किसी एक दो मंथ से पर्टिकुलर आ जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा है। अगर एग्जाम में तेरह महीने करंट अफेयर पूछे जा रहे हैं तो आपको हर मंथ से एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका जो लेवल है वो बढ़ाया जा रहा है एग्जाम में। तो सबसे पहला महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट है यशो यशवर्धन कुमार सिन्हा का। ये हमारे नए सीआईसी बन गए हैं। पिछले मंथ में हमने डिस्कस किया था अक्टूबर में, शायद आपको याद होगा कि पोस्ट खाली है क्योंकि बिमल जुल्का जो है सेवानिवृत्त हो चुके थे और उसके बाद पोस्ट खाली रही थी एक महीने करीब। तो यहाँ पर बनाया गया है यशवर्धन कुमार सिन्हा को नया सीआईसी। ठीक, आप हमको जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इनका कार्यकाल कितने दिन का होता है, कितने साल का होता है मतलब। उसके अलावा एक और नियुक्ति हुई है उदय माहूरकर की। उदय माहूरकर को माहूरकर को बनाया गया है सूचना आयुक्त, यानी इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाया गया है। इंडिया टुडे ग्रुप से हैं और इनको जो है मतलब बीजेपी का करीबी माना जाता रहा है। पहले राजीव जलोटा जो है ये बन गए मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के नए चेयरपर्सन, ठीक है, मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के नए चेयरपर्सन बने हैं राजीव जलोटा। पीवीजी मेनन ये बने हैं electronic sector skill council of India के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, यानी कि chief executive officer CEO. A K Gupta ये ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ बने हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ। उसके बाद दिलीप राठ ये बने हैं राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष, ठीक है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के चेयरपर्सन बने हैं, ठीक। उसके बाद है कि ज्ञानेंद्र निंगोम्बम ये प्रेसिडेंट बने हैं हॉकी इंडिया के। उसके बाद अपॉइंटमेंट मोहम्मद मुश्ताक अहमद का इंपॉर्टेंट है, ये सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बने हैं वरिष्ठ उपाध्यक्ष हॉकी इंडिया के, तो इन दोनों का नाम आप याद रखिएगा। उसके बाद है विदिशा मैत्रा। विदिशा मैत्रा जो है संयुक्त राष्ट्र प्रशासनिक और बजटीय मामलों की सलाहकार समिति की सदस्य बनी है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र में, यूएनडीपी में, यूएन के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, यानी कि डब्ल्यू एच ओ आप ले लीजिए, यूएनडीपी ले लीजिए, यूनेप ले लीजिए, कहीं पर भी किसी भारतीय भारतीय की नियुक्ति अगर हुई है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है उसमें। भारतीय की नियुक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी इंडियन किसी बड़ी पोस्ट को धारण करता है किसी भी देश में, नॉट इवन यूएन, तो वो हमारे एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बन जाती है, ठीक है। तो ये बजटीय मुद्दों की सलाहकार समिति की सदस्य बनी है, संयुक्त राष्ट्र प्रशासनिक और बजटीय मुद्दों की सलाहकार समिति की सदस्य, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा इसमें डीप में क्वेश्चन आया तो पूछ सकते हैं कि इन्होंने किसको हराया था चुनाव में, तो इराक के अली मोहम्मद फेक अल दबग को इन्होंने हरा दिया था। अक्षय कुमार सिंह ये पेट्रोनेट एलएनजी लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ बने हैं, ठीक। उसके बाद A M Kutty, M M Kutty हैं ये, दिल्ली के पूर्व मुख्य सचिव ये रह चुके हैं। इनको वायु गुणवत्ता प्रबंधन के आयोग के लिए अध्यक्ष बनाया, यानी कि commission for air quality management के चेयरपर्सन बनाए गए हैं। संजय कुमार मिश्रा ये प्रवर्तन निदेशालय यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के निदेशक यानी डायरेक्टर बन गए हैं। ग्रेग बार्कले इनका नियुक्ति, इनकी नियुक्ति हुई इंपॉर्टेंट पद पर। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं, ठीक है। शशांक मनोहर को इन्होंने रिप्लेस किया है, पहले भारत के शशांक मनोहर थे और उनके पद से हट जाने के बाद ये बनेंगे। इमरान ख्वाजा को भी बीच में बनाया गया था इंटरिम चेयरपर्सन, अगर आपको याद हो हमने डिस्कस किया होगा अगस्त मंथ में, जुलाई मंथ में, तो अभी परमानेंट बन गए हैं ग्रेग बार्कले। ये किस देश के हैं? न्यूजीलैंड के। अगला अपॉइंटमेंट लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह का है। ये नए इंजीनियर इन चीफ बने हैं इंडियन आर्मी में, इंजीनियर इन चीफ, और इन्होंने जो है साथ ही पद धारण किया हुआ है director general of border border roads organisation का, ठीक है। और एक दिसंबर से इनका अपॉइंटमेंट हो गया है भारत, भारतीय सेना के इंजीनियर इन चीफ के तौर पर। अवार्ड्स एंड ऑनर्स देख लेते हैं। नवंबर दिसंबर में काफ़ी सारे अवार्ड्स दिए जाते हैं क्योंकि साल का एंड होता है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। तो सबसे पहला यहाँ पर है चौदहवां एशियाई फ़िल्म पुरस्कार 2020 तो फोर्टीन एशियन फ़िल्म अवार्ड्स में कई सारी कैटेगरीज होंगी, लेकिन इसमें हम वही ध्यान रखेंगे जो भारत से रिलेटेड है। जैसे भारतीय फ़िल्म गली बॉय के को जो है बेस्ट ओरिजिनल स्कोर की कैटेगरी में पुरस्कार दिया गया और ओरिजिनल स्कोर्स जिन्होंने क्रिएट किया था गली बॉय का कर काले और द सैल्वेज ऑडियो कनेक्टिव करके जो इनका मतलब ये ग्रुप है म्यूजिशियंस का, इसको दिया गया है अवार्ड। गली बॉय के डायरेक्टर जोया अख्तर हैं और कई सारे अवार्ड से जीत चुकी है। ऑफिशियल एंट्री भी थी 2019 में भारत की तरफ़ से ऑस्कर के लिए, हालाँकि जीत नहीं पाई। चौदह एशियन अवार्ड्स में गली बॉय के अलावा ये खाली मैंने कुछ निकाले हैं, कुछ कैटेगरीज। वैसे तो करीब बारह कैटेगरीज थी, लेकिन इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने लिया है। जैसे बेस्ट एक्टर आप ध्यान रख सकते हैं, best actor Lee Byung Hun, इनकी film the stand man standing next South Korea की है, उसे मिला है। बेस्ट एक्ट्रेस ये जाओ डोंगयू ये बनी है बेटर डेज़ फ़िल्म जो है चाइना की, उसके लिए। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर ये पैशारिन और ये बने हैं हैप्पी ओल्ड ईयर के लिए। बेस्ट फ़िल्म जो है पैरासाइट, पैरासाइट जो है इसको याद रखिएगा क्योंकि ये ऑस्कर विजेता भी रही है 2019 वाले ऑस्कर्स में। बेस्ट फ़िल्म ये चौदहवें एशियन अवार्ड में भी इसे मिला है अवार्ड। उसके बाद लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये मिला है दिवंगत भारतीय एक्टर ओम पुरी को। तो ओम पुरी को जो है मरणोपरांत ये मिला है, उनकी पत्नी नंदिता पुरी ने अवार्ड रिसीव किया था। किसने दिया है ये award? India International Film Festival of Boston के तीसरे संस्करण में ये अवार्ड प्रेजेंट किया गया। इसमें एक और भारतीय को सम्मानित किया गया है, शेफ शेफ विकास खन्ना जो है चर्चा में आए थे लॉकडाउन में जो है मदद करने के लिए लोगों की, तो प्राइड ऑफ इंडिया अवार्ड इन्हें मिला है, pride of India award. Malayalam film Kanti जो है इसको बेस्ट फीचर फ़िल्म का अवार्ड मिला है इनकी कैटेगरी में। बेस्ट मेल एक्टर का खिताब मिला है विक्टर बनर्जी, जिन्होंने जोसेफ बॉर्न इन ग्रेस में एक प्रीस्ट की भूमिका निभाई थी। ठीक है, तो जितने भारतीयों को ये अवार्ड मिला है उसमें आप देख लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ओमपुरी का अवार्ड है life time achievement award in award function में। उसके बाद केरल सरकार के द्वारा जो सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान उनके यहाँ पर दिया जाता है, जिसको एजुथाचन पुरस्कारम बोलते हैं, एजुथाचन पुरस्कारम मिला है इस बार प्रसिद्ध मलयालम लेखक पॉल जकारिया को। पॉल जकारिया केरल की साहित्य अकादमी पुरस्कार देती है। पॉल जकारिया की कुछ क्रिएशंस के नाम दिए हुए हैं, जैसे सलाम अमेरिका, ओरिदत, आर्कियम, भास्कर पत्तेलुरुम, एन टू जीवथुम। मलयालम साहित्य है तो इस वजह से ऐसा नाम है। ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा पॉल जकारिया। जेसी डैनियल का पुरस्कार ये भी केरल सरकार के द्वारा दिया जाता है। नोटेड फ़िल्म मेकर जो है हरिहरन, उन्हें मिला है इस बार। ठीक है, और कुछ ज़्यादा हमको जानने की जरूरत है नहीं इसमें। आगे बढ़ते हैं, जेसीबी साहित्यिक पुरस्कार, ये जो है भारत में दिए जाने वाला सबसे महँगा साहित्यिक पुरस्कार है। ठीक है, सबसे कॉवेटेड यानी सबसे अधिक राशि इसमें मिलती है, 25 लाख रुपए इसमें मिलते हैं मतलब ऑथर को जो जीतता है अवार्ड। तो आप तो देख सकते हैं इसमें आ, इस बार भी मलयालम लेखक को मिला है एस हरीश को। ठीक, इनकी पुस्तक तो वैसे तो मलयालम में थी, लेकिन जयश्री कलाथिल ने इस पुस्तक का अनुवाद किया था मुस्टैच के नाम से। ठीक है, तो मुस्टैच आप नाम याद रख सकते हैं, जिसने जेसीबी साहित्यिक पुरस्कार जीता है और उसके लेखक हैं एस हरीश।
उसके बाद हम लोग आ जाते हैं आ, साल के 2019 के राष्ट्रीय जल पुरस्कार यानी कि national water award. National water awards 2019 में भी कई कैटेगरीज होती हैं, जैसे राज्यों की श्रेणी में तमिलनाडु को बेस्ट स्टेट का पुरस्कार मिला है, उसके बाद महाराष्ट्र और राजस्थान को स्टेट्स की कैटेगरी में अवार्ड मिला है। पुरस्कार ये कौन देता है? जल शक्ति मंत्रालय जो नवसृजित है, जल संसाधन विभाग, नदी विकास और गंगा कायाकल्प बोर्ड के द्वारा ये दिया जाता है। 2018 में शुरू किया गया था, ये दूसरा संस्करण है। तो इसमें तमिलनाडु श्रेष्ठ, फिर महाराष्ट्र, फिर राजस्थान, ऐसे याद रख सकते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं नीचे इंटरनेशनल चिल्ड्रन पीस प्राइज यानी अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार जो है, ये किससे मिला? ये पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इसकी सरमनी अभी हुई थी नवंबर में। वैसे तो ये अनाउंस किया जा चुका था पहले। तो ये एक टीनेजर हैं सादत रहमान करके बांग्लादेशी, उन्हें मिला है। नीदरलैंड में एम्स्टर्डम में बच्चों के अधिकारों के लिए काम करने वाला एक संगठन है kids rights. Kids rights foundation ये पुरस्कार देता आ रहा है 2005 से, और इस सादत रहमान को ये पुरस्कार प्रेजेंट किया था 2014 में, जिन्होंने नोबेल पीस प्राइज जीता था मलाला यूसुफजाई ने, ठीक है। Professor N Bhaduri memorial lecture award 2020 से किसे मिला है? डॉक्टर सुशांत कार नाम के साइंटिस्ट को मिला है, जो कि सी एस I R के जो central drug research institute Lucknow का है उसमें कार्यरत हैं। Society of biological chemist India Bengaluru के द्वारा ये अवार्ड प्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। ये पुरस्कार क्यों मिला है? लिशमैनिया डोनोवानी की जीवन रक्षा पद्धति को परिभाषित करने के लिए, ठीक है। लिशमैनिया एक पैरासाइट है, लिशमैनिया डोनोवानी, ये प्रोटोजोन पैरासाइट है जो मैक्रोफेजेस को इन्फेक्ट करता है, उन मैक्रोफेजेस को जो कि विसरल लिशमैनिसिस या जिसको काला आजर बोल सकते हैं उनका कारण बनते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद है कि वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार केंद्रीय शिक्षा मंत्री को मिला है रमेश पोखरियाल निशंक को, और उनके साहित्यिक कार्यों के लिए मिला है। कविता लेखन, उनके लेखन और अन्य साहित्यिक वर्क जो हैं उनके। वातायन यूके फाउंडेशन करके है, लंदन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है वातायन, वो ये पुरस्कार देता है। बुकर प्राइज जो है, इसको जो है मैन बुकर प्राइज से बिल्कुल आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, ये मैन बुकर पुरस्कार नहीं है, मैन बुकर पुरस्कार ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, 2020 का। ये है बुकर पुरस्कार 2020। ये किसे मिला है? ये मिला है लेखक जो है डगलस स्टुअर्ट, स्कॉटलैंड के हैं डगलस स्टुअर्ट, और इनकी कृति है शगी बेन, उसके लिए मिला है। तो दोनों का नाम याद रखिएगा, इनकी कृति का, रचना का शगी बेन उपन्यास और लेखक हैं डगलस स्टुअर्ट। मैन बुकर का पुरस्कार द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग नाम की नॉवल को मिला था। आप जल्दी से इसकी लेखिका का नाम कमेंट करके बताइए। I S O nine double zero one two zero one five का सर्टिफिकेशन कोहिमा के नॉर्थ पुलिस स्टेशन को मिला है और गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली के लिए प्रदान किया गया है। जब किसी पुलिस स्टेशन को सम्मानित किया जाता है या फिर किसी को कोई सर्टिफिकेशन मिलता है अंतर्राष्ट्रीय मानक, तो हमको याद रखना पड़ता है। पूछ सकते हैं कि ये सर्टिफिकेशन कोहिमा पुलिस के आ, ये नॉर्थ पुलिस स्टेशन जो कोहिमा में है क्यों मिला है, तो गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली के लिए।
आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार, ये नसीरुद्दीन शाह को मिला है पुरस्कार। संगीत कला केंद्र जो है ये देता है। नाट्य शास्त्र के दो उभरते सितारे नील चौधरी और इरावती कर्णिक को भी सम्मानित किया गया इसमें। इस बार अवार्ड शो की थीम थी थिएटर। आगे बढ़ते हम लोग, पहली बार ये मत्स्य पुरस्कार प्रदान किए गए हैं मत्स्य पालन विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज के द्वारा। सारे पुरस्कारों के नाम याद रखिएगा, कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है। फिशरीज अवार्ड में राज्यों को, संगठनों को और जिलों को फिशरीज में उनके प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जाता है, ठीक है। तो शीर्ष राज्यों में कैटेगरीज है, जैसे टॉप स्टेट कौन है फिशरीज में, फिशरी परफॉर्मेंस में टॉप स्टेट है ओडिशा, ठीक है। उसके बाद ये इनलैंड स्टेट्स जो है उसमें कौन है, उत्तर प्रदेश, याद रखिएगा ये यूपी current affair का भी पार्ट हो गया एक तरीके से, इंपॉर्टेंट है। तो अंतर्देशीय राज्यों में कौन, उत्तर प्रदेश, और पहाड़ी और पूर्वी उत्तर राज्यों में कौन, यानी नॉर्दर्न और हिली स्टेट्स में असम है फिशरीज में। उसके बाद है टॉप संगठन, ये तमिलनाडु मत्स्य विकास निगम लिमिटेड जो है मरीन के लिए ये है टॉप संगठन, संगठनों की कैटेगरी में। तेलंगाना राज्य मछुआरा सहकारी समितियों का फेडरेशन लिमिटेड ये है सेकंड नंबर पर, और उसके बाद थर्ड पर है Assam apex cooperative fish marketing and processing federation limited, ठीक है। शीर्ष जिलों में कृष्णा जिला जो है आंध्र प्रदेश का फिशरीज में टॉप पर। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ इनलैंड डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, कलाहांडी डिस्ट्रिक्ट ओडिशा का, और नॉर्थ ईस्टर्न और हिली रीजन्स में नागांव डिस्ट्रिक्ट जो असम का है ये थर्ड पर रहा है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप रख सकते हैं। बढ़ते हम लोग आगे। Doctor of science honorary doctorate की उपाधि ये किसे दी गई है, इसरो चेयरपर्सन इस समय जो है के सिवान को, ठीक है। काफी सारे अवार्ड्स उनको मिलते रहते हैं। विश्वेश्वरैया प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, एम विश्वेश्वरैया टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी जो है कर्नाटक में, और वहाँ के गवर्नर जो हैं कर्नाटक के वाजू भाई वाला ने ये पुरस्कार उन्हें दिया है और ऑनरेरी डॉक्टरेट की उपाधि। अड़तालीसवें एमी अवार्ड्स जो अनाउंस कर दिए गए हैं। इसमें हैं तो वैसे कई सारी कैटेगरीज, लेकिन इसमें एक भारतीय शो जो है नेटफ्लिक्स पर दिल्ली क्राइम जो आया था, निर्भया कांड पर आधारित था जो, उसको ये पुरस्कार मिला है यहाँ पर बेस्ट ड्रामा सीरीज की कैटेगरी में, ठीक है। उसके अलावा कॉमेडी सीरीज आप देख सकते हैं, चाहे तो बेस्ट एक्टर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड देख सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें खाली हमारी जो इंडियन मतलब ये इंडियन सीरीज को ही मिला है बेस्ट ड्रामा सीरीज में दिल्ली क्राइम को, बस इसका नाम याद रखना आपके लिए ज़रूरी है। रिची मेहता द्वारा लिखा गया था और अभिनेत्री इसमें थी शेफाली शाह। उत्तर प्रदेश current affairs के तौर पर ये बहुत इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट ये आपका इवेंट है, इसमें पूछे जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। ये पहला अंतर्राष्ट्रीय टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया था। टी एक्स टू का अर्थ अभी बताएंगे। ये किसे मिला है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व को और उत्तर प्रदेश वन विभाग को। क्यों मिला है? क्योंकि टी एक्स टू का मतलब है टाइगर टू टाइम्स, यानी कि टाइगर्स को दो गुना करना, यानी बाघों को दो गुना करने के लिए जो प्रतिबद्धता दर्शाता है उसको ये पुरस्कार मिलता है। 2014 में इस टाइगर रिजर्व में बाघ थे कितने, 25, अब 2018 की गिनती में बढ़कर कितने हो गए थे, 65। इस वजह से टी एक्स टू अवार्ड मिला है पीलीभीत टाइगर रिजर्व और उत्तर प्रदेश के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, एक चीज़ और आपको याद रखनी है इसमें कि ये किसने दिया है अवार्ड, ये दिया है world wide fund for nature ने, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने।
अगला नोबेल शांति पुरस्कार 2021 के बारे में नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया है अभी हाल में। नवंबर में इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को और अबू धाबी के crown prince Mohammed bin Zayed Al Nahyan को ध्यान रखिएगा, अभी नॉमिनेट किया गया है। अब इससे पहले, इससे कुछ दिन पहले प्रेसिडेंट के इलेक्शन से पहले डोनाल्ड ट्रंप को भी नॉमिनेट किया गया था। ठीक है तो नॉमिनेशन होता रहता है साल भर दस पाँच लोगों का, फिर अंत में किसी को मिलता है। तो नॉमिनेट किसको किया गया है अभी? अबू धाबी के क्राउन प्रिंस को, मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को और बेंजामिन नेतन्याहू को। अभी बस इतना आप याद रखिए। बुक्स एंड ऑथर देख लेते हैं यहाँ पर हम लोग। पहला यहाँ पर एंट्री है विश्व की पहली वैज्ञानिक पुस्तक, यानी world first science toon book. वैज्ञानिक टून बुक यहाँ पर होना चाहिए। World first science toon book है बाय बाय कोरोना। और ये किसने लिखी है या किसने डेवलप किया है इसको? वैज्ञानिक डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव ने। इस पुस्तक का विमोचन उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने किया था, इस वजह से और भी इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद pandemonium the great Indian banking tragedy, ये किसने लिखा है? तमाल बंदोपाध्याय ने। तो बेसिकली कोरोना काल में बैंकिंग सेक्टर के बारे में है ये। Pandemonium the great Indian banking tragedy, we will win, we will win till we win है टिल we win किताब लिखी है जो एम्स से जुड़े हैं डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, डॉक्टर चंद्रकांत गुलेरिया और डॉक्टर गगनदीप कांग, सबने मिलकर के लिखी है इसको। Till we win. Rasati the other side of the transgender, ये उपन्यास लिखा है पूर्व एसपीजी अधिकारी ससींद्रन कल्लिंकेल ने। आगे बढ़ते हैं, your best day is today, ये किताब लिखी गई है अनुपम खेर के द्वारा। अनुपम खेर ने कुछ पहले भी किताबें लिखी हुई हैं जैसे lessons life taught me unknowingly और the best thing about you is you. ठीक है, तो तीसरी किताब है इनकी your best day is today. उसके बाद है autobiography titled no I am no Messiah. No I am no Messiah ये किताब है सोनू सूद पर आधारित। सोनू सूद इसको मीना अय्यर के साथ मिलकर के लिखेंगे। ठीक है, I am no Messiah. Sonu Sood एक बार फिर से चर्चा में आए थे। पंजाब इलेक्शन कमीशन ने इनको अपना स्टेट आइकन बनाया था। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के लिए इनको स्टेट आइकन बनाया था, आप इनका याद रख सकते हैं नाम। और बाकी कोई डेवलपमेंट होगी तो बताया जाएगा इसके बारे में। ये किताब आई है बॉस्कियाना, बॉस्कियाना किताब लिखी है यशवंत व्यास ने। द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर, ये दो पुस्तकों का अनावरण किया गया है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। और ये क्या है बेसिकली द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा ये तीसरे वर्ष में जो इनका कार्यकाल चल रहा है, विभिन्न अवसरों पर जो भाषण दिए गए हैं उनका कंपाइलेशन है ये। आगे बढ़ते हैं हम लोग इसमें श्री गुरु नानक देव की देव की जीवन पर लिखी गई पुस्तक है, इसको लिखा है कृपाल सिंह जी ने और विमोचन किया है प्रधानमंत्री जी ने।
इंपॉर्टेंट डे डेट्स और थीम पर आ जाएँगे हम लोग। इंपॉर्टेंट डेज में काफ़ी सारे डेज हैं NOVEMBER में, जैसे सबसे पहला है राष्ट्रीय एकता दिवस, ये इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। उसके बाद आर्मी एविएशन कॉप्स डे ये एक NOVEMBER को मनाया जाता है। विश्व शाकाहारी दिवस यानी वर्ल्ड वीगन डे ये मनाया जाता है एक NOVEMBER को ही। उसके बाद ऑल सेंट्स डे मनाया जाता है एक NOVEMBER को। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस ये मनाया जाता है पाँच NOVEMBER को और सेंडाई सेवन अभियान इसकी थीम थी। मेलबर्न कप डे ये मनाया जाता है तीन NOVEMBER को। युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये होता है छह NOVEMBER को। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस होता है सात NOVEMBER को। शिशु सुरक्षा दिवस होता है सात NOVEMBER को। इकबाल दिवस होता है नौ NOVEMBER को। राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस यानी नेशनल लीगल सर्विस डे नौ NOVEMBER को। World science day for peace and development ये होता है दस NOVEMBER को। उसके बाद राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये होता है ग्यारह NOVEMBER को। ध्यान रखिएगा, ये नेशनल एजुकेशन डे है, नेशनल टीचर्स डे नहीं। आर्मिस्टिस आर्मिस्टिस डे यानी कि स्मरण दिवस ये होता है ग्यारह NOVEMBER को। वर्ल्ड निमोनिया डे ये होता है बारह NOVEMBER को। वर्ल्ड निमोनिया डे की इस बार थीम थी every breath counts. World kindness day ये होता है ग्यारह NOVEMBER को। तेरह NOVEMBER के बाद राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस ये तेरह NOVEMBER को भी होता है। उसके बाद डायबिटीज डे चौदह NOVEMBER को होता है। और नर्स एंड डायबिटीज इसकी थीम थी आपकी बार, द नर्स एंड डायबिटीज. बाल दिवस होता है चौदह NOVEMBER को, आपको पता है नेहरू जी के बर्थडे पर। अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस ये होता है टॉलरेंस डे सोलह NOVEMBER को। राष्ट्रीय प्रेस दिवस ये होता है सोलह NOVEMBER को। तीसरा राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा दिवस ये होता है अठारह NOVEMBER को। सड़क दुर्घटना के पीड़ितों की याद का विश्व दिवस ये होता है पंद्रह NOVEMBER को। यानी हर साल NOVEMBER के तीसरे रविवार को होता है जब भी ये पड़ जाए। और विषय था फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स। राष्ट्रीय मिर्गी दिवस यानी एपिलेप्सी डे ये होता है सत्रह NOVEMBER को। उसके बाद है कि विश्व शौचालय दिवस और मेंस डे दोनों ही ये उन्नीस NOVEMBER को पड़ते हैं। और वर्ल्ड सीओपीडी डे ये होता है अठारह NOVEMBER को। उसके बाद है विश्व बाल दिवस ये बीस NOVEMBER को होता है। अफ्रीका औद्योगिकीकरण दिवस ये बीस NOVEMBER को होता है। और वर्ल्ड टेलीविजन डे इक्कीस NOVEMBER को, वर्ल्ड फिशरीज डे इक्कीस NOVEMBER को। राष्ट्रीय नवजात सप्ताह ये होता है पंद्रह से इक्कीस NOVEMBER को हर साल। राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह ये होता है आपका सोलह से बाईस NOVEMBER को। राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह। विमानन सुरक्षा जागरूकता आ, आ, मतलब ये वीक मनाया गया था तेईस से सत्ताईस NOVEMBER को। विमानन सुरक्षा जागरूकता सप्ताह तेईस से सत्ताईस NOVEMBER को। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पच्चीस NOVEMBER को। नेशनल मिल्क डे छब्बीस NOVEMBER को और संविधान दिवस छब्बीस NOVEMBER को। राष्ट्रीय अंगदान दिवस सत्ताईस NOVEMBER को।
रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण का दिवस होता है 30 नवंबर को। भारत ने सुखोई 30 एम के आई ब्रह्मोस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया बे ऑफ बंगाल से। इस मंथ नवंबर में ये ब्रह्मोस का और भी परीक्षण हुए हैं। लैंड अटैक परीक्षण हुआ था पहले और फिर सुखोई हेली मतलब ये सुखोई विमान से कैसे ब्रह्मोस को छोड़ सकते हैं हवा में ही, इसका भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। ठीक है, तो ये पूछ सकते हैं हमसे कि ये ब्रह्मोस का हवा में परीक्षण हमने किस आ, मतलब ये विमान से किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा सुखोई थ्री एम के आई। ठीक, बस और कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट है नहीं। और ब्रह्मोस के बारे में आप जानते हैं, रशिया के साथ मिलकर के हमने इसको डेवलप किया है। उसके बाद भारत, अमेरिका, जापान के बीच ये मालाबार नौसैनिक अभ्यास का पहला चरण शुरू हुआ था, दूसरा भी हुआ था, आगे इसी में देखेंगे हम। चौबीसवें मालाबार अभ्यास का दूसरा चरण, मतलब ये पहला चरण बे ऑफ बंगाल में, दूसरा चरण अरब सागर में हुआ था, ये ध्यान रखिएगा आप। और दूसरे चरण में भारतीय नौसेना का विक्रमादित्य कैरियर बैटल ग्रुप और यूएस की तरफ से आए थे निमित्ज कैरियर स्ट्राइक ग्रुप, इन दोनों ने अभ्यास किया था। ठीक है, उसके बाद भारत ने पिनाका रॉकेट प्रणाली का उन्नत संस्करण का सफल परीक्षण किया था। ये एडवांस वर्जन है पिनाका रॉकेट सिस्टम का। तो पहले जो संस्करण मौजूद था एम के वन पिनाका का, उसकी मारक क्षमता 40 किलोमीटर थी और अब जो उन्नत संस्करण आया है उसकी मारक क्षमता बढ़ा करके हो गई है 45 से 60 किलोमीटर। राफेल के दूसरे सेट आ चुके हैं, तीन राफेल पहुँच चुके हैं दोबारा, पहले पाँच आए थे, हाँ पहले पाँच आए थे फिर तीन आ चुके हैं। और कहा जा रहा है कि हमारे जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ हैं, air chief marshal R K S Bhadauria, उन्होंने कहा है कि 36 जेट जो हैं हमको मिलने हैं 2023 तक पहुंच जाएंगे भारत में। तो पहला बैच कहां पर आया था? पहला बैच अंबाला में आया था, अंबाला एयरबेस स्टेशन हरियाणा में, और दूसरा बैच आया है यहाँ पर जामनगर गुजरात में। भारत की तीनों सेनाओं यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स ने बुल स्ट्राइक अभ्यास किया था अपने मतलब ये डोमेस्टिक में ही। निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स के टेरेसा आइलैंड में ये बुल स्ट्राइक अभ्यास किया था, किया गया था। ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज यानी थल सेना, नौसेना, वायुसेना तीनों ने यहाँ पर किया था तालमेल बैठाने के लिए। दो दिवसीय संयुक्त तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच, सागर कवच हुआ था पारादीप तट पर ओडिशा में। ठीक है, यह अभ्यास जो है ओडिशा राज्य और पश्चिम बंगाल सरकारें करवाती हैं। छब्बीस ग्यारह हमले आ, मतलब जिस तरीके से अंजाम दिए गए थे उसकी तैयारी के लिए ये अभ्यास हर साल होते रहे हैं। उसके बाद भारतीय नौसेना ने पांचवी स्कॉर्पियन पनडुब्बी वागीर का जलावतरण किया है। पानी में पनडुब्बी डाल दी गई। कहाँ पर? मझगांव डॉक साउथ मुंबई में। भारत में जो छह कलवरी क्लास की जो बनाई जा रही हैं पनडुब्बियां, उसमें वागीर जो है ये पांचवी है। ठीक है, तो हमसे पूछ लेते हैं, जैसे अभी यूपीपीसी 2020 आपको याद होगा, उसमें पूछा था कि व्हाट इज सार्थक, सार्थक क्या है, तो आपको पता होना चाहिए था कि वो क्या चीज़ है। तो जैसे अगर पूछेंगे वागीर क्या है, तो वागीर एक स्कॉर्पियन ये कलवरी क्लास की पनडुब्बियों में से एक है। उसके बाद आ, हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर। भारत ने quick reaction surface to air missile Q R S M systems का सफलतापूर्वक परीक्षण किया कहाँ पर? बालासोर रेंज ओडिशा में। Q R S M systems को किसने डेवलप किया है? भारतीय सेना के लिए आ, ये भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भारतीय डायनेमिक्स लिमिटेड के सहयोग से डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है ठीक है? उसके बाद नवा पी एट आई पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान जो है एंटी सबमरीन वारफेयर एयरक्राफ्ट ये 2016 में डील हुई थी अमेरिका के साथ और ये हमको ये मिल गया है नवा। नवा पी एट आई लंबी दूरी का समुद्री खोजी एंटी पनडुब्बी युद्धक विमान जो है, यानी एंटी सबमरीन वारफेयर एयरक्राफ्ट, ये एक बिलियन डॉलर की डील हुई थी और उसके तहत हमको ये नवा अभी प्राप्त हुआ है। हालाँकि डील पुरानी है, लेकिन पूछ सकते हैं कि एंटी सबमरीन वारफेयर ये पी एट वन वाला कौन सा देश भारत को जो है देता है आ, किसके साथ डील हुई थी? अमेरिका के साथ, एक बिलियन की 2016 में। भारत थाईलैंड का ये समन्वित गश्ती अभ्यास यानी कि जो कॉर्पैट होता है कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल, इसका तीसवां संस्करण ये था, इंडो थाई कॉर्पैट इसको बोलते हैं। और भारतीय नौसेना की तरफ से यहाँ पर I N S Karmuk शामिल हुआ और वहाँ की तरफ से भी एक आ, ये Chao Phraya class frigate His Majesty ship आया था यहाँ पर अभ्यास के लिए, ठीक है। ये मैजेस्टीज थाईलैंड शिप का नाम क्या है? कराबुरी है। और भारत की तरफ से कौन शामिल हुआ था? करमुक। तो ये सब चीज़ें कभी कभी पूछ ली जाती है कीवर्ड में। दूसरा त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास सिटमैक्स, ये अंडमान सी में हुआ था। कौन कौन से ये तीन देश पार्टिसिपेट करते हैं? भारत, सिंगापुर, थाईलैंड। अंडमान सी में हुआ था 21 और 22 नवंबर को। और ओवरऑल इसका आयोजन किया था Republican Republic of Singapore navy ने। उसके बाद भारत सिंगापुर का ये अलग से अभ्यास भी हुआ था, इसको बोलते हैं सिम्बेक्स, ये अंडमान सी में ही हुआ था। हमसे पूछ सकते हैं कि ये कौन सा संस्करण था, तो ये सत्ताईसवां था, ट्वेंटी सेवेंथ। उसके बाद भारतीय सेना ने ब्रह्मोस मिसाइल के लैंड अटैक संस्करण का परीक्षण किया था अंडमान निकोबार से, ठीक है। हमने आपको बताया कि सुखोई से भी हमने टेस्ट किया ब्रह्मोस को इस मंथ, और हमने इसका लैंड अटैक परीक्षण भी किया है, ठीक है। डीआरडीओ ने अभी जो है इसकी मिसाइल प्रणाली की क्षमता बढ़ाई है। पहले दो सौ अट्ठानवे किलोमीटर रेंज थी, अब इसकी रेंज हो गई है साढ़े चार सौ kilometre. BrahMos supersonic cruise missile जो है अपनी श्रेणी में विश्व की सबसे तेज परिचालन प्रणाली है, ये याद रखिएगा। डीआरडीओ ने पहले हैवी वेट टॉर्पीडो वरुणास्त्र को हरी झंडी दिखाई है। ये हैवी वेट टॉर्पीडो वरुणास्त्र डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है, डीआरडीओ ने जो है डिजाइन किया था। डीआरडीओ का नौसेना विज्ञान और तकनीकी प्रयोगशाला एनएसटीएल ने डिजाइन किया और डेवलप कहां पर किया गया इसको? भारत डायनामिक्स लिमिटेड विशाखापट्टनम के यूनिट में, ठीक है। ये सब इंफॉर्मेशन आ सकती है। साइकिल चालान अभियान, साइकिल चालान अभियान जो है कोणार्क कॉर्प्स जो है भारतीय सेना की 1971 युद्ध की जब हम पचासवीं एनिवर्सरी मना रहे होंगे तो ये साइकिलिंग एक्सपीडिशन चल रहा होगा, ठीक है। गुजरात और राजस्थान में ये चल रहा है।
इसको स्वर्णिम विजय वर्ष साइक्लोथॉन बोला जा रहा है। ये साइकिल एक्सपीडिशन जो है लखपत नाम की जगह पर कच्छ के रण से शुरू हुआ था, ठीक है। और एक ऑनरेरी कैप्टन जो है गुमान सिंह झाला, जिनकी एज सत्तासी वर्ष है, दोनों भारत पाकिस्तान युद्ध जो हुए थे पैंसठ और इकहत्तर के, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था सेवन ग्रेनेडियर्स की तरफ से। उन्होंने फ्लैग ऑफ किया था इस साइक्लोथॉन को। बस इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी होगी हमारे लिए इस साइक्लोथॉन के बारे में। ऑबिचुरीज हैं तो काफ़ी सारी, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने ली है सीन कॉनरी, ये स्कॉटिश एक्टर थे, इनका निधन हो गया था। हाँ, खलीफा बिन सलमान अल खलीफा, इनका निधन हो गया था, ये बहरीन के प्राइम मिनिस्टर थे। उसके बाद डीगो मैराडोना, इनका निधन हुआ था। काफ़ी हमारे यहाँ पर जो फुटबॉल फैंस हैं, हमारे क्रिकेटर्स वगैरह, इन्होंने ट्विटर में लिखा था इनके बारे में। अर्जेंटीना ने उन्नीस सौ छियासी में विश्व कप जीता था, तभी कप्तान थे। और मौलाना कल्बे सादिक, ये लॉ बोर्ड के उपाध्यक्ष थे, ठीक है, All India Muslim Personal Law Board है उसके उपाध्यक्ष थे, अब ये नहीं रहे। जेम्स वोल्फेंसन, ऑस्ट्रेलियाई अमेरिकी वकील, इन्वेस्टमेंट बैंकर और अर्थशास्त्री, ये नहीं रहे। डेविस प्रूस, ये ब्रिटिश कैरेक्टर एक्टर थे, ये नहीं रहे। गवर्नमेंट स्कीम्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम्स नहीं आई। एलटीसी कैश वाउचर स्कीम, इसके बारे में आपने सुना होगा, अनाउंस किया गया था वित्त मंत्रालय की तरफ से। इसमें दस दिनों के वेतन पर छुट्टी, वेतन महंगाई भत्ता का भुगतान किया जाता है। इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्पेंडिंग बढ़ाएं, इस वजह से ये सरकारी कर्मियों को दिया जाएगा। भारत की पहली सौर आधारित जल आपूर्ति परियोजना मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने इसको इनॉग्रेट किया 6 नवंबर 2020 को। जल शक्ति मंत्री जो हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, अरुणाचल प्रदेश में इसको शुरू किया गया है। तो पूछ पूछ लेंगे कि भारत की पहली सौर आधारित जल आपूर्ति परियोजना कहाँ पर लगाई गई है? अरुणाचल प्रदेश में। उनतालीस गांवों में सत्रह हजार चार सौ अस्सी लोगों को पीने का पानी प्रदान करेगी ये परियोजना। दिबांग घाटी में ये लगवाई गई, दिबांग घाटी जिले में। उसके बाद आ जाते हैं हम ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय पोर्टल शुरू किया गया है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। उसके अलावा एक गरिमा गृह शुरू किया गया है, shelter home shelter home for transgender persons, ठीक। जो नेशनल पोर्टल है ट्रांसजेंडर पर्सन्स के लिए, इसके तहत ट्रांसजेंडर लोग अपनी आइडेंटिटी वहां पर रजिस्टर कर सकेंगे। गरिमा गृह पूछ सकते हैं कहां पर खोला गया है, तो गुजरात के वडोदरा में ये आ सकता है। ट्रांसजेंडर पर्सन्स के लिए अधिकारों का संरक्षण नियम जो आया था उनतीस सितंबर को, उसकी अधिसूचना के दो महीने बाद ये ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय पोर्टल शुरू कर दिया गया है। स्पोर्ट्स इवेंट्स पर आ जाते हैं। तन्मय श्रीवास्तव ने जो है क्रिकेट से संन्यास ले लिया, अंडर 19 विश्व कप विजेता टीम में थे। उसके अलावा जियो जो है बीसीसीआई का जो विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 होगा उसका टाइटल स्पॉन्सर होगा। टाइटल स्पॉन्सर का क्या मतलब है कि इस इवेंट को कहा जाएगा जियो विमेंस टी ट्वेंटी दो हज़ार बीस चैलेंज। ये इवेंट होगा कहां पर पूछ लें अगर, तो शारजाह में होगा, दुबई में।
भारतीय मुक्केबाज अमित पंघल ने यहाँ पर जीता था एलेक्सिस वैलेंटाइन इंटरनेशनल में गोल्ड मेडल, ठीक है। और संजीत ने जीता था इक्यावन किलोग्राम में फाइनल बाउट में सोहेब बोफिया के साथ फाइट की थी और फाइनली उनको ये गोल्ड मिला था। पचहत्तर किलोग्राम की कैटेगरी में आशीष कुमार ने यहाँ पर अमेरिका के ये जोसेफ गेरोम हिक्स को हरा करके स्वर्ण जीता था। तो तीन गोल्ड मेडलिस्ट का नाम आप जरूर ध्यान रखिएगा इस इवेंट में, संजीत, अमित पंघल और आशीष कुमार। ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि लॉकडाउन के बाद पहला अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है जिसमें भारतीय मुक्केबाजों ने भाग लिया था। उसके बाद F one Emilia Romagna Grand Prix ये किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने। बस इतना ही आपको याद रखना है, पेपर के लिए बस इतना ही ज़रूरी है। बाकी किसको हराया, कौन सी उनकी गाड़ी है, किस देश से है, ये सब नहीं आता है एटलीस्ट एफ वन में। तो F one Emilia Romagna Grand Prix किसने जीती? लुइस हैमिल्टन ने। पेरिस मास्टर्स 2020 का टाइटल किसने जीता है? डैनियल मेडवेडेव ने। हराया किसको था? अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को। उसके बाद आईपीएल 2020 का सीजन ही खत्म हुआ था, उसमें कुछ अवार्ड्स दिए जाते हैं अंत में, उनको हम देख लेते हैं। मुंबई इंडियंस ने फाइनली दिल्ली कैपिटल्स को हरा दिया था फाइनल मुकाबले में और एक बार फिर से अपना ये टाइटल जीत लिया। रोहित शर्मा जो है फाइनल में game changer of the match चुने गए थे। ट्रेंट बोल्ट जो है आईपीएल 2020 के फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच चुने गए थे। किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान के एल राहुल को ऑरेंज कैप मिली थी, जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है पूरे टूर्नामेंट में वो। Game changer of the season रहे थे के एल राहुल। दिल्ली कैपिटल के कैगिसो रबाडा ने पर्पल कैप जीता था। पर्पल कैप बॉलर को मिलता है जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है पूरे टूर्नामेंट में। उसके बाद सीजन के उभरते खिलाड़ी थे, यानी emerging player of the season Devdutt Padikkal Rajasthan Royals से खेलते थे और सॉरी आरसीबी से खेलते थे, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से। राजस्थान रॉयल्स के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर ने मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब जीता था। कम से कम ये जरूर याद रखिएगा कि फाइनल किसने किसने खेला, मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स ने जीता किसने, मुंबई इंडियंस ने, ठीक। आईटीटीएफ महिला विश्व कप खिताब ये किसने जीता है? ये जीता है चीन की चेन मेन ने। शेन मेंग ने ये शुन यिंगशा को हरा करके फाइनल में जो वहाई में आयोजित हुई थी चाइना में, ये चैंपियनशिप या फिर ये टूर्नामेंट जीत लिया। आईटीटीएफ महिला विश्व cup, ITTF women's world cup title. तो ये जो है टेबल टेनिस का इवेंट था। आपको पता है कि टेबल टेनिस जो है चाइना का राष्ट्रीय खेल भी है, तो ये याद रख सकते हैं आप। F one Turkish Grand Prix 2020 से किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने एक बार फिर से। तो रोमाग्ना ग्रैंड प्री भी लुइस हैमिल्टन ने, F one Turkish Grand Prix भी लुइस हैमिल्टन ने जीती। विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने world number one player trophy ये सर्बियन टेनिस स्टार नोवाक जोकोविच ने जीता, जी, जीती ये ट्रॉफी। मतलब ये कोई इवेंट नहीं होता है, ये ये दी जाती है टेनिस में विश्व के नंबर वन खिलाड़ी की ट्रॉफी, यानी जो पूरे साल नंबर वन बना रहता है उसको ये अंत में साल के एंड में ट्रॉफी मिलती है सारे ग्रैंड स्लैम के बाद। उसके बाद एमपीएल स्पोर्ट्स जो है बीसीसीआई का आधिकारिक किट स्पॉन्सर होगा। एमपीएल स्पोर्ट्स ये है किट स्पॉन्सर। वैसे स्पॉन्सर कौन है आप पूरी टी शर्ट में देख सकते हैं, बाईजूस लिखा रहता है हर जगह पर।
तो ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन है? बाईजूस। और किट स्पॉन्सर कौन सा बन गया है? एमपीएल स्पोर्ट्स। एटीपी टूर 2020 का ये टाइटल ये किसने जीता है? डेनियल मेडवेडेव ने। डोमिनिक थीम को हराया था, लंदन में ये आयोजित हुआ था 2020 एटीपी टूर फाइनल्स। तो इसमें मेन सिंगल का आप याद रखिएगा, डेनियल मेडवेडेव विनर है और ये रनर अप कौन है? डोमिनिक थीम। बस इतना ही आपको याद रखना है। फिट इंडिया स्कूल वीक का दूसरा संस्करण शुरू हो गया था। आ, बस आप इसमें याद रख सकते हैं, दूसरा संस्करण था। खेल मंत्री या युवा मामलों के मंत्री किरण रिजिजू ने इसका उद्घाटन किया। अब समिट्स देख लेते हैं। तेरहवां अर्बन मोबिलिटी समिट 2020 ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ था, तो वेन्यू हमको याद रखनी नहीं है। इसकी थीम याद रख सकते हैं, emerging trends in urban mobility, emerging trends in urban mobility, बस इतना ही आपको याद रखना है। उसके बाद इंडिया ने यूएस डॉलर्स वन मिलियन यहाँ पर दिए हैं कोविड नाइन्टीन एड के लिए आसियान रिस्पॉन्स फंड में। वन मिलियन यूएस डॉलर्स भारत के द्वारा आसियान रिस्पॉन्स फंड में। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ये इवेंट हुआ था। सत्रहवां भारत आसियान शिखर सम्मेलन ये था कुल मिलाकर के, और वर्चुअली आयोजित हुआ था। अदरवाइज ये किसी ना किसी आसियान देश में होता, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन के कारण वर्चुअली आयोजित हुआ है और इसमें भारत ने एक्सटेंड किया है अपना aid one million US dollars Bharat देगा आसियान के कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स फंड में। पंद्रहवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन ईस्ट एशिया समिट 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई। एक बार फिर से हमको वेन्यू याद रखनी नहीं है। आ, सम्मेलन की अध्यक्षता वियतनाम के प्रधानमंत्री गुएन जुआन फुक ने की थी, क्योंकि 2020 के लिए आसियान का जो चेयरपर्सन है या आसियान की चेयर किसके पास है? वियतनाम के पास। भारत की तरफ से कितने किसने पार्टिसिपेट किया था? एस जयशंकर ने। बस इतना ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आगे बढ़ते हैं। आठवीं ब्रिक्स एसटीआई मंत्री स्तरीय बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई थी। एसटीआई घोषणा पत्र 2020 जो है इसको अपनाने के साथ संपन्न हुई। एसटीआई घोषणा पत्र 2020 किससे संबंधित है अगर आपसे पूछ लें तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रिक्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उससे पहले ये देख लीजिए कि इस बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? रशिया ने, ठीक है, क्योंकि रूस जो है बारह बारहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का अध्यक्ष है। आगे है सैंतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई देशों यानी आसियान का शिखर सम्मेलन, हमने इसके बारे में बात कर चुके हैं। आसियान देश में कौन-कौन से ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं, कौन-कौन से परमानेंट हैं, और ये भारत आसियान समिट के पहले हुआ था ये सैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन। अगर कोविड नाइन्टीन नहीं, नहीं होता तो वेन्यू हमको याद रखना पड़ता है इसमें, लेकिन वेन्यू हमको याद रखना नहीं है इसमें, तो कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है। और ये डील की गई है regional comprehensive economic partnership RCEP की। अब भारत इसका पार्ट नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है।
तो पंद्रह कंट्रीज़ रह गई हैं। पहले भारत इसका पार्ट था, भारत इससे अलग हो चुका है। और बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ था। और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की अध्यक्षता में हुआ था। 2021 में भारत जो है ब्रिक्स की अध्यक्षता करने वाला है, ठीक है। और तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत करेगा, ये याद रखिएगा। अगर कोविड नाइन्टीन सही हो गया तो भारत तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाला है। और बारहवां जो एडिशन था ब्रिक्स समिट का, उसकी थीम एक बार जरूर याद रख सकते हैं, global stability, shared security and innovative growth. आगे बढ़ते हैं हम लोग इसमें। पीएम मोदी ने तीसरे वार्षिक ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमी फोरम को संबोधित किया था। और ब्लूमबर्ग ये सम्मेलन जो है ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जो किया जाता है, और इसकी स्थापना 2018 में माइकल ब्लूमबर्ग ने की थी। इसमें कोविड नाइन्टीन के बारे में ही विचार विमर्श किया गया था। बस इतना ही इंपॉर्टेंट है इसमें। आगे बढ़ते हैं हम लोग। पंद्रहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, इसमें भी वेन्यू नहीं याद रखनी है, जो कि हमको हमेशा याद रखनी पड़ती थी। थीम एक बार देख सकते हैं, realising the opportunities of twenty first century for all, इसकी थीम थी। इटली जो है प्रेसिडेंसी इसकी ले चुका है अध्यक्षता, ये आ, आ, मतलब ग्रहण कर चुका है। सोलहवां जी ट्वेंटी जो है इसकी चेयर किसके पास है? अब इटली के पास है। Asia Pacific Economic Cooperation APEC economic leaders की बैठक ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई थी। 21 एपेक एपेक के जो इकोनॉमिक लीडर्स हैं, तो इसमें भी कोविड नाइन्टीन के बारे में डिस्कशन हुआ था। एपेक 2021 की मेजबानी न्यूजीलैंड करेगा, ये अभी से घोषित हो चुका है, देखते हैं कहाँ पर होता है। और 2020 इस वाले एपेक की अध्यक्षता की है मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर मोहिदीन यासीन ने। तीसरा वैश्विक अक्षय ऊर्जा निवेश बैठक री इन्वेस्ट 2020 जो है इसका आयोजन हुआ है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। पीएम मोदी जी ने इसका इनॉग्रेशन किया। Third global renewable energy investment meet थी ये, जिसको शॉर्ट में री इन्वेस्ट 2020 कहा जाता है। इसकी थीम थी innovation for sustainable energy transitions. राष्ट्रीय विज्ञान फ़िल्म महोत्सव का दसवां संस्करण वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही कंडक्ट हुआ था और त्रिपुरा के उप मुख्यमंत्री जिष्णु देव वर्मा ने वर्चुअली इसका इनॉग्रेशन किया था, ठीक है। रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स में देख लेते हैं। भारतीय super computer Param Siddhi, department of science and technology ने बताया है कि भारतीय सुपर, सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि जो है दुनिया के टॉप 500 सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर्स की सूची में तिरसठवें स्थान पर है, ठीक है। परम सिद्धि सीडैक में नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत डेवलप किया गया है और इसमें high performing computing artificial intelligence technology use की गई है और एक एआई समर्थित कंप्यूटर है ये, हम लोग कह सकते हैं। शीर्ष 500 टॉप ये जो कंप्यूटर सिस्टम्स की लिस्ट जो होती है हर बार दो बार प्रकाशित होती है, एक बार जून में एक बार दिसंबर में। अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग सम्मेलन के द्वारा ये पब्लिश किया जाता है। लेटेस्ट दिसंबर में जो आया है, मतलब नवंबर एंड में जो आता है, इसमें तिरसठवीं रैंक दी गई है परम सिद्धि को। याद रखिएगा आरओ मेंस में आ सकता है ये, आरओ मेंस का पेपर बाईस दिसंबर को है।
वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक ट्रेस बाय ब्राइबरी मैट्रिक्स का जो ये आ चुका है ब्राइबरी रिस्क इंडेक्स हम लोग कह सकते हैं, जहाँ पर बिज़नेस में जो ब्राइबरी यानी रिश्वत लिए जाने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है, उसको यहाँ पर सबसे खराब रैंक मिलती है। सबसे ज़्यादा अंक को खराब रैंक मिलती है, जैसे भारत 48 अंकों के साथ इस सूची में 2020 में अठहत्तरवें स्थान पर है, पिछले साल सतहत्तरवें स्थान पर था, ठीक है, और एक सौ चौरानवे देशों को इसने कुल मिलाकर के रैंक किया है। सबसे अच्छी रैंक यहाँ पर किसकी है? डेनमार्क की, नॉर्वे की, फिनलैंड, स्वीडन और न्यूजीलैंड की। ये हैं टॉप फाइव। और ये वर्स्ट फाइव कौन से हैं? उत्तर कोरिया, तुर्कमेनिस्तान, दक्षिण सूडान, वेनेजुएला और इरिट्रिया। तो मतलब लास्ट पर कौन है? एक सौ चौरानवे नंबर पर उत्तर कोरिया है। और फ़र्स्ट पर कौन है? डेनमार्क है, सेकंड पर नॉर्वे, थर्ड पर फिनलैंड और फोर्थ पर स्वीडन और फिफ्थ पर न्यूजीलैंड। भारत है अठहत्तरवें स्थान पर। भारत ने एक स्थान अपना और खराब कर लिया है। आगे बढ़ते हैं इसमें हम लोग, english में भी लिखा हुआ है यहाँ पर हर चीज़। दुनिया के सबसे महँगे शहरों की सूची world wide cost of living index 2020 आ चुका है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट इसको पब्लिश करती है। कहने का मतलब है ये शहरों को रैंक करते हैं। कुल मिलाकर 133 शहरों की सूची तैयार की गई है। कौन सबसे पूरे विश्व में महँगा शहर है? तो सबसे महँगे शहरों की सूची में टॉप पर है हांगकांग और सेकंड पर है पेरिस, थर्ड पर है ज्यूरिख। सबसे सस्ते शहरों की सूची में सबसे पहले पर है दमिश्क सीरिया का और ताशकंद जो है उज्बेकिस्तान का, थर्ड पर है लुसाका जैम्बिया का। ये टॉप पूरे 133 में सबसे सस्ते शहर हैं, ठीक। सस्ते शहरों की सूची में बेंगलुरु को और चेन्नई को संयुक्त रूप से नौवें स्थान पर इसमें रखा गया है, याद रखिएगा इस साल। फीफा की लेटेस्ट रैंकिंग आई थी और इसमें बेल्जियम टॉप पर था, उसके बाद फ्रांस सेकंड पर, ब्राजील थर्ड पर, इंग्लैंड फोर्थ पर, पुर्तगाल फिफ्थ पर, ठीक। और भारत की रैंक इसमें थी, भारत की रैंक इसमें एक सौ चौथी थी, वन हंड्रेड फोर्थ। ये कभी कभी पूछ लेते हैं कि बताइए इस महीने तक भारत की फीफा में रैंक कितनी थी, तो आपको याद रखना है 104 थी। और सितंबर में जब लिस्ट आई थी तो 109 थी। भारत ने रैंक अपनी पाँच स्थानों से इंप्रूव की है। अब mcq सेक्शन हम लोग देखेंगे, यहाँ पर वो न्यूज़ भी कवर कर ली जाएगी जो जनरली रह जाती है या फिर जिसको हम किसी भी सेक्शन में शामिल नहीं कर सकते हैं। तो आइए चलिए शुरुआत करते हैं एमसीक्यूज की। पहला हमारा सवाल है यहाँ पर कि हाल ही में किस देश की एक अदालत ने एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, जो इसरो की एक वाणिज्यिक शाखा है, 2005 में एक उपग्रह सौदे को रद्द करने के लिए बेंगलुरु स्थित स्टार्टअप देवास मल्टीमीडिया को एक, एक दशमलव दो बिलियन अमेरिकी डॉलर का मुआवजा देने को कहा है। क्योंकि ये जो एंट्रिक्स है कॉरपोरेशन, इसके वर्क, इसका कुछ वर्किंग जो है यूएस में भी होता है, तो यूएस की कोर्ट ने यहाँ पर 1.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर्स का कंपेंसेशन देने को कहा है देवास मल्टीमीडियाज को। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें पूछा गया है सेकंड में कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। हाल ही में क्रिस गेल वेस्ट इंडीज के रिटायर्ड हो चुके प्लेयर हैं इस समय। आ, क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। मतलब कुल मिलाकर पूरे इंटरनेशनल डोमेस्टिक सब मिला के एक हज़ार छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले के मामले में, प्लेयर के मामले में किरान पोलार्ड 690 छक्कों के साथ दूसरे स्थान पर है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है हमको बताना है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें option number C, both one and two correct है यहाँ पर, दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों रिकॉर्ड ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में गुजरात के नर्मदा ज़िले के केवड़िया में स्टैचू ऑफ़ यूनिटी परिसर के आसपास सत्रह पर्यटन परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, जिसे केवड़िया पर्यटन सर्किट कहा जा रहा है। किस थीम पर आधारित है ये? तो थीम का नाम है यहाँ पर यूनिटी, एकता, ऑप्शन नंबर सी। 9 नवंबर 2020 को किस देश की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी द्वारा महात्मा गांधी पर एक विशेष संकलन माइले बुझेको गांधी, यानी महात्मा गांधी जी के बारे में मेरी समझ का कंपाइलेशन जारी किया है? ये किसने किया है? अगर आप इन राष्ट्रपति का नाम देख करके इनका देश बता सकते हैं तो आसानी से कर सकते थे इसको। इसका आंसर नेपाल होगा, ऑप्शन नंबर बी, नेपाल। हाल ही में छत्तीसगढ़ में सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस के माध्यम से फोर्टिफाइड चावल के वितरण की योजना लॉन्च की गई है। इसका उद्देश्य कुपोषण और एनीमिया को कम करना है। फोर्टिफाइड चावल आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड समृद्ध फोर्टिफाइड चावल कर्नेल का मिश्रण है। तो आपको बता दें तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, ऑल ऑफ the above. भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने जियो को विमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 संस्करण का टाइटल स्पॉन्सर बनाया है। हमको बताना है कि इसका आयोजन कहाँ पर होगा। तो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, इसका आयोजन होगा शारजाह दुबई में, शारजाह यूएई में, सॉरी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। मैंने शायद दुबई बोल दिया था सेक्शनल वाले में, यूएई में है शारजाह, माफ कीजिएगा यहाँ पर। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन आईपीयू की गवर्निंग काउंसिल 1 नवंबर से 4 नवंबर के बीच इसने अपने दो सौ छठवें यानी टू हंड्रेड सिक्स्थ सेशन का आयोजन किया था आईपीयू ने। सही है ये। आईपीयू का नया अध्यक्ष जो है पुर्तगाल के दुआर्ते पेशेको को चुना गया है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, one and two both correct. तीन नवंबर 2020 को भारत और गल्फ कॉपरेशन काउंसिल ट्रोइका ने वर्चुअल मोड में वार्षिक राजनीतिक वार्ता आयोजित की। इस संवाद में भारत की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया था हमको बताना है। तो हमारे विदेश मंत्री ने पार्टिसिपेट किया था सुब्रमण्यम जयशंकर ने, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। Annual status report of education report 2020 के अनुसार ये सर्वेक्षण में शामिल बच्चों में से 11 प्रतिशत के पास ऑनलाइन क्लासेस तक एक्सेस थी। ये पाया गया कि जितने बच्चे शामिल हैं उनमें से 11 परसेंट को एक्सेस है, एक्सेसिबिलिटी प्राप्त है उनको ऑनलाइन क्लासेस की। हाल ही में विजयनगर जो है कर्नाटक का इकतीसवां डिस्ट्रिक्ट घोषित हुआ है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, option number C, both one and two correct.
दो November 2020 को कर्नाटक संगीत वायलिन वादक टी एन कृष्णन का बानवे वर्ष की आयु में चेन्नई में निधन हो गया। उन्हें किस अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया है अब तक ये बताना है। तो पद्म भूषण के प्राप्तकर्ता वो है, करेक्ट है ये। पद्मश्री भी मिल चुका है उन्हें, संगीत नाटक अकेडमी का अवार्ड भी मिल चुका है, लेकिन दादा साहब फाल्के अवार्ड उन्हें अपने जीवन काल में कभी नहीं मिला। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। उसके बाद है कि Larsen and Toubro L द्वारा डिजाइंड और निर्मित भारतीय तटरक्षक जहाज़ सी फोर फाइव टू को हाल ही में कहाँ पर कमीशन किया गया है? तो अभी इसको कमीशन किया गया है रत्नागिरी, महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सात November 2020 को यशवर्धन कुमार सिन्हा को सीआईसी बनाया गया है और अडानी समूह ने मंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट का कार्यभार संभाल लिया है। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर C, both one and two correct. चार November 2020 को प्रसार भारती ने भास्कराचार्य राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग और भू सूचना विज्ञान संस्थान के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के तहत कितने D to H Shiksha TV channel launch किए गए हैं, ये बताना है हमको, यानी कितने D to H channel launch किए गए हैं अतिरिक्त इक्यावन चैनल लॉन्च किए गए हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। अगला है कि नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज के संबंध में सही कथन आपको चुनना है। क्या है ये? इसकी शुरुआत चार November 2020 को केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा किया गया। ठीक है ये नर्चरिंग नेबरहुड चाइल्ड चैलेंज। इसका उद्देश्य बच्चों एवं परिवारों के लिए शहरी बुनियादी ढांचे में सुधार हेतु मदद करना है। सही है। नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज की शुरुआत देश भर के सौ स्मार्ट सिटीज में पाँच लाख से अधिक आबादी वाले शहरों और राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियों के लिए किया गया है। इसकी शुरुआत की गई है। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। इस नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज के बारे में तीनों ही स्टेटमेंट सही है। और ये कार्यक्रम जो है डब्ल्यू आर आई इंडिया से मिली तकनीकी सहायता के साथ नीदरलैंड के बर्नार्ड वॉन अलियर फाउंडेशन के सहयोग से आयोजित किया गया। अगला क्वेश्चन है कि कोविड श्री शक्ति चैलेंज छह महिलाओं के नेतृत्व वाले स्टार्टअप ने जीता है। ठीक, ये इस चैलेंज का आयोजन माई गॉव ने यूएन वुमेन के साथ मिलकर के किया था, ये भी सही है। इसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन के खिलाफ हमारी संघर्ष में अभिनव समाधान के साथ महिलाओं के स्टार्टअप को प्रोत्साहित करना और शामिल करना शामिल था। तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा, तीनों ही करेक्ट स्टेटमेंट है, वन टू एंड थ्री तीनों करेक्ट। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. ठीक है, ये पूछ सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन श्री शक्ति चैलेंज में किसने सहयोग किया था, तो यूएन वीमेन ने। अगला सवाल है कि 4 November 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 210 मेगावाट की लुहरी चरण वन जल विद्युत परियोजना के लिए 1810 करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव को मंजूरी दी। परियोजना का निर्माण कहां पर होगा? परियोजना का निर्माण होगा सतलज नदी पर हिमाचल प्रदेश में। Option number A, Sutlej, Himachal Pradesh.
पहला विदेशी संप्रभु धन कोष यानी सोवरेन वेल्थ फंड एसडब्ल्यूएफ हाल ही में वित्त मंत्रालय द्वारा अधिसूचित किया गया है। किस देश से संबंधित है? तो ये संबंधित है यूएई से, option number B, United United Arab Emirates. कौन कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर नॉट करेक्ट है अब यहाँ पर बताना है। पहला है कि virtual program one more thing जो है लॉन्च किया गया है एप्पल के द्वारा, सही है। इंडिया का पहला मॉस गार्डन जो है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में खोला गया है उत्तराखंड में, ये भी सही है। लेकिन एट, आ, एटा नाम का तूफान जो है न्यूजीलैंड में नहीं आया है, ग्वाटेमाला में आया है। तो ग्वाटेमाला में आया है तो ये वाला हो जाएगा रॉन्ग, हमारा आंसर हो जाएगा ओनली थर्ड, क्योंकि इसमें नॉट करेक्ट बताना है, ओनली थर्ड। 6 नवंबर 2020 को भारत इटली आभासी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। कितने समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो समझौते यहाँ पर हुए हैं 15, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है कौन सा कथन सही है? भारतीय ज्ञान प्रणाली के लिए एक उत्कृष्टता केंद्र आईआईटी खड़गपुर ने स्थापित किया है। उसके बाद है कि विदेश मंत्री सॉरी हाल ही में रमेश पोखरियाल निशंक जी ने भारत तीर्थ नामक तीन दिनों के अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का उद्घाटन किया। दोनों स्टेटमेंट ये सही हो रहे हैं तो आंसर हो जाएगा हमारा C, both one and two correct, both one and two. Bharat Philippines संयुक्त आयोग की चौथी बैठक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आयोजन हुआ था 6 नवंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने और फिलीपींस के विदेश विभाग के सचिव टेडोरो लॉक्सिन जूनियर इस बैठक में साथ आए थे, इन्होंने भाग लिया था। दोनों देशों के समुद्री सहयोग, रक्षा सहभागिता, सैन्य प्रशिक्षण को मजबूत करने का संकल्प लिया गया। तीनों स्टेटमेंट सही है। इंडिया फिलीपींस ज्वाइंट कमीशन के बारे में आंसर हो जाएगा हमारा D, all of the above. निजी क्षेत्र के किस बैंक ने, आईसीआईसीआई बैंक ने यहाँ पर लिखा हुआ है, इसने हाल ही में युवाओं के लिए भारत का पहला व्यापक बैंकिंग कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। इस कार्यक्रम का नाम क्या होगा ये बताना है। तो इस कार्यक्रम का नाम होगा ICICI bank mine, ICICI bank mine, option number A. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने हाल ही में प्रसाद योजना के तहत केरल के गुरुवयूर में पर्यटन सुविधा केंद्र का उद्घाटन किया और प्रसाद यानी pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive 2014-2015 में पर्यटन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई स्कीम है जो अब भी चल रही है, करेक्ट है ये। और इसका उद्देश्य उन निर्दिष्ट तीर्थों और विरासत स्थलों को एकीकृत विकास कर रहे हैं। तो ये विकास योजनाएं आपको सामने आती हुई देखने को मिलती हैं प्रसाद स्कीम के तहत। तो हमारा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा all of the above, option number D. Bengaluru प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के तेईसवें संस्करण के बारे में चुनना है कथन हमको कौन सा सही है। इस सम्मेलन का आयोजन 19 से 21 नवंबर 2020 के बीच आयोजित किया गया। उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किया था। शिखर सम्मेलन का आयोजन कर्नाटक के इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी और किसान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा किया गया। आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑल ऑफ द अबव, सारे सही हैं इसमें।
भारतीय निर्वाचन आयोग तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय आभासी चुनाव आगंतुक कार्यक्रम का आयोजन कर रहा है नवंबर में, और दुनिया भर के 40 से अधिक देशों के प्रतिनिधियों को यहाँ पर बुलाया गया था। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. सात नवंबर 2020 को अटल इनोवेशन मिशन और सीरियस रूस ने भारतीय और रूसी स्कूलों के बच्चों के लिए AIM Sirius innovation programme launch किया। ये हमने अगस्त के करीब भी देखा था। ये सीरियस जो है AIM Sirius programme Atal innovation mission के साथ कोलैबोरेशन, रशिया का जो ये है कार्यक्रम। स्कूली बच्चों के लिए चौदह दिन तक चलने वाली एक वर्चुअल कार्यक्रम है एम सीरियस। दोनों ही सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. Bharat Nordic Baltic C I I conclave के बारे में बताना है कौन सा सही है। पहला है कि कॉन्क्लेव का आयोजन पाँच नवंबर को हुआ। विषय था यहाँ पर an innovation driven partnership for growth in a new world, ये सही है। उसके बाद है कि it was jointly organised by ministry of external affairs and confederation of Indian industries, ये भी सही है। और फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर जी ने इसमें भाग लिया था, लीड किया था भारतीय डेलीगेशन को। आंसर हो जाएगा इसमें option number D, all of the above correct. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? केरल ने हाल ही में पढ़ना लिखना अभियान कार्यक्रम में अपनी पार्टिसिपेशन सुनिश्चित कर ली है, हिस्सा बन गया पढ़ना लिखना अभियान का। पढ़ना लिखना अभियान केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया था। लक्ष्य है पूर्ण साक्षरता 100% लिटरेसी 2030 तक हासिल करना। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन सही है, डी। हाल ही में चीन ने ताइवान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्ग मार्च सिक्स कैरियर रॉकेट से तेरह उपग्रहों को सफलतापूर्वक भेजा है। इसमें अर्जेंटीना के कितने उपग्रह शामिल है बताना है। तो अर्जेंटीना के तीन उपग्रह इसमें शामिल हैं, ऑप्शन नंबर सी। एससीओ परिषद के राष्ट्राध्यक्षों के बीसवें सम्मेलन के बारे में सही कथन चुनना है। 10 नवंबर 2020 को आयोजन हुआ इसका और बैठक की अध्यक्षता रूस के राष्ट्रपति जी ने की थी, सही है, व्लादिमीर पुतिन ने। और नरेंद्र मोदी जी ने भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया, इंडियन डेलीगेशन को लीड किया प्राइम मिनिस्टर ने। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा डी, सारे के सारे सही है। 10 नवंबर 2020 को कॉलिंस डिक्शनरी ने लॉकडाउन को वर्ष के अपने शब्द के रूप में शामिल किया है, नहीं कि word of the year. Collins dictionary, Oxford dictionary, इन सब के वर्ड ऑफ द ईयर कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। तो कॉलिन ने शामिल किया है लॉकडाउन को, और लॉकडाउन को ऐसे डिफाइन किया है stringent restriction on travel and social interaction. तो आंसर हो जाएगा डी, आंसर हो जाएगा इसमें सी, बेसिकली दोनों सही है, आंसर है सी। हाल ही में उत्तर प्रदेश के शहर वाराणसी में Sarnath light and sound show का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो लाइट एंड साउंड शो का उद्घाटन किया गया नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। हाल ही में चक्रवात निवार तमिलनाडु पौंडीचेरी में आया था। ई धरती जियो पोर्टल का उद्घाटन हरदीप सिंह पुरी ने किया है और बेलारूस में पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र का संचालन शुरू हुआ। आंसर हो जाएगा डी, तीनों ही न्यूज सही है।
केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने हाल ही में एंटी सैटेलाइट मिसाइल सिस्टम के एक मॉडल का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो एंटी सैटेलाइट मिसाइल सिस्टम के मॉडल का उद्घाटन किया गया नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मानवीय सहायता मिशन सागर सेकंड को जारी रखते हुए भारतीय नौसेना का जहाज़ आईएनएस ऐरावत 20 नवंबर 2020 को पोर्ट ऑफ़ मोम्बासा, केन्या पहुँचा। उसके बाद है कि केंद्र सरकार सोलह राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेशों यानी कि यूनियन टेरिटरीज को 6000 करोड़ रुपए की दूसरी किस्त जारी कर चुका है। दोनों स्टेटमेंट सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर both one and two correct. National water award 2019 जो है इसमें राज्यों की श्रेणी में तमिलनाडु को पहला राज्य यानी सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला। सेकंड और थर्ड कौन है ये हमको सिलेक्ट करना है ऑप्शन में। सेकंड है महाराष्ट्र और थर्ड है राजस्थान। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। न्यूजीलैंड क्रिकेट के प्रमुख ग्रेग बार्कले को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का नया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाया गया है, इंडिपेंडेंट चेयरपर्सन। सही है ये। और पन्ना टाइगर रिजर्व को हाल ही में यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है। सही है ये दोनों, option number C, one and two both correct. हाल ही में लोकल फॉर दिवाली अभियान किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? शुरू किया गया है वस्त्र मंत्रालय द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स। 11 नवंबर 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 10 क्षेत्रों के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम शुरू की है। उसके बाद पूछा है कि इन क्षेत्रों में दवा, इस्पात, ऑटो, दूरसंचार, कपड़ा, खाद्य उत्पाद और फोटोवोल्टाइक सेल बैटरी के उद्योग जो है लगाए जाएँगे। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर C, both one and two correct. हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने आयकर अपीलेट ट्रिब्यूनल के अत्याधुनिक कार्यालय सह आवासीय परिसर का उद्घाटन कहाँ पर किया है? ये किया है ओडिशा में, कटक में। विली वॉल्श को अभी अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन संघ का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है। दिल्ली क्राइम वेब सीरीज को अड़तालीसवां अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार मिला है। ड्रामा सीरीज की कैटेगरी में मध्य प्रदेश सरकार ने गो कैबिनेट शुरू करने की योजना बनाई है। तीनों ही न्यूज सही है, ऑल ऑफ the above यहाँ पर करेक्ट। 11 नवंबर 2020 को केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग, रेलवे और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल ने इंडिया ड्राइवर्स ऑफ चेंज सम्मेलन में भाग लिया था। इंडिया ड्राइवर्स फॉर चेंज किसने ऑर्गेनाइज किया था बताना है। तो ऑर्गेनाइज किया था बैंक ऑफ अमेरिका ने, option number A. India Brazil virtual summit के बारे में सही कथन चुनना है। भारत के विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने अपने ब्राजीलियाई समकक्ष यानी कि वहां के विदेश मंत्री के साथ सम्मेलन का आयोजन किया था। कोविड के बाद दुनिया भर में भारत ब्राजील रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करने के अवसरों पर चर्चा की गई। दोनों ही सही है, आंसर हो जाएगा इसमें both one and two correct. JNU के परिसर में स्वामी विवेकानंद जी की प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर बी।
भूटान की रानी मदर ग्वालियम संगे शोर्डेन वांगचुक को संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यानी कि यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन अवार्ड। उसके बाद है कि केरल के वायनाड ज़िले में सब्जियों और फूलों के लिए एक Indo Dutch centre for excellence खोला गया है। दोनों ही सही हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोनों ही। आंसर हो जाएगा हमारा C, both one and two correct, both one and two. हाल ही में किस राज्य के उपराज्यपाल के द्वारा वैष्णो देवी मंदिर के नाम पर सोने और चांदी के सिक्के जारी किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस देश के सीमा शुल्क विभाग ने ऑपरेशन थंडर 2020 के तहत 18 टन लाल चंदन की लकड़ी को पकड़ा है जो संयुक्त राष्ट्र अमीरात को भेजी जानी थी? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, इंडिया के कस्टम विभाग ने पकड़ा है। सत्रहवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन के बारे में सही कथन चुनना है। आभासी तौर पर हुआ था ये, और वियतनाम की अध्यक्षता में 10 आसियान सदस्य देशों द्वारा शिखर सम्मेलन में भागीदारी की गई। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर आपका करेक्ट है? तो दोनों ही करेक्ट हैं, one and two both correct, one and two both correct. और इसी मौके पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने कोविड आसियान रिस्पांस फंड में वन मिलियन यूएस डॉलर्स का एड यहाँ पर अनाउंस किया था। आगे क्वेश्चन है कि 15 नवंबर 2020 को किस राज्य सरकार ने धरणी पोर्टल के माध्यम से गैर कृषि भूमि और संपत्तियों का पंजीकरण शुरू किया है? तो ये राज्य है Telangana, option number C. IIT Delhi के स्टार्टअप नैनो सेफ ने भारत का पहला जीरो अल्कोहल सैनिटाइजर लॉन्च किया था। सही है ये। प्रधानमंत्री मोदी जी ने भूटान में रुपे कार्ड का सेकेंड फ़ेज़ का इनॉग्रेशन किया था। तमिलनाडु ने ऑनलाइन गेम्स पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक अध्यादेश घोषित किया था। तो तीनों स्टेटमेंट, तीनों ही न्यूज़ सही सही है यहाँ पर डी। 10 नवंबर 2020 को सरकार के द्वारा राज्य में कुपोषण को कम करने के लिए सप्लीमेंट्री नेशनल प्रोग्राम में मछली आधारित उत्पादों को शामिल किया गया है। ये कहाँ पर किया गया है? ओडिशा में, ऑप्शन नंबर डी। नवंबर 2020 में एक पुस्तक जो प्रकाशित हुई है, Aerology and the public purpose, writings on and by M N Deshpande की लेखिका है नयनजोत लाहिरी। पुस्तक का प्रकाशन किस संस्था द्वारा किया जा रहा है? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। आगे क्वेश्चन है कि पंजाब के कपूरथला जिले के फगवाड़ा में एक मेगा फूड पार्क का उद्घाटन खाद्य प्रसंस्करण मंत्री द्वारा किया गया। उत्तर प्रदेश ने राज्य के कई हिस्सों में फसल के अवशेष जलाने के बारे में जागरूकता अभियान चलाया है। तो आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct. उसके बाद हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में जंगली हाथियों की सुरक्षा के लिए एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल का गठन करने की योजना बनाई है। एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन का ये मतलब है कि जैसे शॉक लग जाता है हाथियों को, जो लटकती हुई तारें होती हैं उनसे उनकी मृत्यु हो जाती है, तो ये करंट फैले नहीं लटकती तारों से, और जहाँ पर लटकती तार है उनको मॉनिटर करने के लिए उनको सही करने की योजना बनाई है पश्चिम बंगाल ने, क्योंकि यहाँ पर जलपाईगुड़ी जिले में और एक और जिले में हाथियों के करंट लगने से मरने की घटनाएं काफ़ी सामने आ रही थी। ऑप्शन नंबर ए। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने हाल ही में कोविड वैक्सीन के अनुसंधान और विकास के लिए कितने करोड़ रुपए की घोषणा की है? तो अनुसंधान विकास में 900 करोड़ रुपए और खर्च किए जा रहे हैं। केरल राज्य ने गरीब परिवारों और सार्वजनिक कार्यालयों के लिए मुफ्त इंटरनेट के लिए पहली परियोजना लॉन्च की है अपनी तरह की, ठीक है, पुअर पीपल्स, पुअर फैमिली के लिए और पब्लिक ऑफिसेज के लिए, ठीक है। फिनटेक कंपनी पेटीएम ने व्यवसायों के लिए पे आउट लिंक लॉन्च किया है। पे आउट लिंक, दोनों ही स्टेटमेंट सही है, सी बोथ करेक्ट। उसके बाद है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर स्वनिधि योजना के तहत की तर्ज पर मुख्यमंत्री रूरल वेंडर स्कीम शुरू की है? ये शुरू की है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री rural street vendor scheme Svanidhi की तर्ज पर लाया है मध्य प्रदेश। कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है बताना है। पहला वाला नॉट करेक्ट है क्योंकि 500 मीटर ऊंचा कोरल रीफ जो है ऑस्ट्रेलिया में खोजा गया है, भारत में नहीं। उसके बाद ये सही है, शेन वॉटसन ने सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी। भारत बायोटेक ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवैक्सीन के तीसरे संस्करण पर, मतलब तीसरे चरण का परीक्षण शुरू किया है, ठीक है। आंसर हो जाएगा इसमें ओनली वन ए, बाकी ये दोनों सही है। हाल ही में कहां पर नरेंद्र मोदी जी ने जैनाचार्य श्री वल्लभ सुरीश्वर महाराज के सम्मान में बनाई गई स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया है? तो स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया गया है पाली राजस्थान में, पाली राजस्थान। भारत के दूसरे सबसे बड़े तेल उत्पादक ऑल ऑयल इंडिया लिमिटेड ने हाल ही में असम के किस स्थान पर कुएं में प्राकृतिक गैस के भंडार खोजे हैं? तो ये तिनसुकिया में खोजे गए हैं आ, ये डिपॉजिट्स या फिर रिजर्व नेचुरल गैस के असम में। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट लंदन ने केरल टूरिज्म को प्रतिष्ठित हाईली कमेंडेड पुरस्कार से सम्मानित किया, सही। उसके बाद इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने 20 नवंबर 2020 को एनर्जी टेक्नोलॉजी पर्सपेक्टिव 2020 लॉन्च किया, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी, बोथ करेक्ट। 17 नवंबर 2020 को भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान की नौसेनाओं ने मालाबार एक्सरसाइज के दूसरे फेज में भाग लिया। दुनिया का सबसे बड़ा विमान युद्धपोत यू एस एस निमित्ज ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। ती, तीनों स्टेट मतलब दोनों स्टेटमेंट सही है, सी आंसर यहाँ पर होगा।
आगे है कौन सा कथन यहाँ पर सही है? हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने लंदन विश्वविद्यालय में द वैक्सीन कॉन्फिडेंट प्रोजेक्ट के सहयोग से टीम हेलो लॉन्च की है। इस पहल के उद्देश्य से कोविड 19 टीकों के बारे में गलत सूचनाओं फैलाने वालों से मुकाबला किया जाएगा। आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct. Bharat ने 17 नवंबर 2020 को किस देश में मुजीब शताब्दी वर्ष, मुजीब बोर्शो के विशेष संस्करण में कलाई घड़ियों को लॉन्च किया है? तो किसने किया है? ढाका ने। मतलब कहाँ पे किया है? ढाका में। भारत ने ढाका बांग्लादेश में ये विशेष संस्करण की रिस्ट वॉचेस को लॉन्च किया है। आगे है, हाल ही में प्रवासी कामगारों के लिए अफोर्डेबल रेंटिंग हाउसिंग कॉम्प्लेक्स योजना के तहत परियोजना को अंतिम रूप देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब माइग्रेंट्स यहाँ पर आ रहे थे तो ये स्कीम अनाउंस की गई थी, affordable renting rental housing complex scheme. इस स्कीम के तहत ये हाउसेस, मतलब सबसे पहले घर कहाँ पर तैयार किए गए हैं? घरों को अंतिम रूप दिया गया है माइग्रेंट्स के लिए सूरत में। भारत लग्जमबर्ग वर्चुअल समिट के संबंध में सही कथन चुनना है। समिट का आयोजन 19 नवंबर को हुआ था। शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने के लिए लग्जमबर्ग का स्वागत किया था। ठीक है, तो लग्जमबर्ग जो है लेटेस्ट जुड़ा है आईएसए में, इंटरनेशनल सोलर अलायंस में, ये भी याद रखिएगा। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने दो पुस्तक जारी की हैं, the Republican ethic volume third, लोकतंत्र के स्वर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के चुनिंदा भाषणों का संकलन है इसमें। आंसर है इसमें सी। ये हम देख चुके हैं बुक्स एंड ऑथर सेक्शन में। बेंगलुरु टेक समिट का उद्घाटन किया गया है। इसमें किस देश के प्रधानमंत्री शामिल हुए थे? ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर शामिल हुए थे। उसके बाद है कि यूनाइटेड किंगडम ने हाल ही में 2030 से पेट्रोल और डीजल कारों और वैन की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। सही है, तमिलनाडु सरकार ने परिवहन और गैर परिवहन इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 100% मोटर वाहन कर की छूट दे दी है। तो दोनों ही डेवलपमेंट सही है। आंसर है यहाँ पर C, both one and two. Trace bribery risk index 2020 में इंडिया को सत्तरवां स्थान मिला है। हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में। पहला स्थान यानी सबसे ज़्यादा ब्राइबरी का रिस्क कहाँ पर है बताना है। तो उत्तर कोरिया में है, नॉर्थ कोरिया में, ऑप्शन नंबर सी। दो नवंबर 2020 को देश की पहली सौर ऊर्जा चलित लघु train valley tourist village Thiruvananthapuram Kerala से लॉन्च हुई है। किसने लॉन्च किया था इसको? तो पिनराई विजयन ने लॉन्च किया था, केरल के मुख्यमंत्री ने, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में पंजाब के कपूरथला के फगवाड़ा में एक मेगा फ़ूड पार्क का उद्घाटन किया गया है। कितने एकड़ भूमि पर यह बना है? तो फगवाड़ा में 55 एकड़ भूमि पर यह मेगा फ़ूड पार्क बना है। पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में जो विषय था realising the opportunities for twenty first century for all, सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की है बताना है। तो अध्यक्षता की है सऊदी ने, ऑप्शन नंबर बी। केंद्रीय संस्कृति मंत्री ने लंदन से प्राप्त कांस्य मूर्तियों को तमिलनाडु को सौंप दिया है। मूर्तियाँ तमिलनाडु के नागपट्टनम ज़िले के मंदिर की हैं। 1978 में इन्हें यहाँ से चुराया गया था। आंसर हो जाएगा C, one and two both correct.
इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद जी ने कुछ चुनिंदा देशों में उमंग ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर America, United Kingdom, Canada, Australia, संयुक्त अरब अमीरात, नीदरलैंड, सिंगापुर, न्यूजीलैंड में ये अंतर्राष्ट्रीय संस्करण उमंग ऐप का जारी किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा C, one and two both correct. Umang का फुल फॉर्म जल्दी से कमेंट करके बताइए आप लोग। कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है? उत्तर प्रदेश सरकार ने शादी के लिए गैरकानूनी धार्मिक रूपांतरण पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक अध्यादेश पारित किया है। छल, बल, अनुचित दबाव के माध्यम से शादी करने के लिए गैरकानूनी गैरकानूनी धर्मांतरण को गैर जमानती अपराध माना जाएगा। अधिकतम सजा जो है दस साल की होनी है इसमें और जुर्माना जो है पचास हजार का लगेगा। ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट रॉन्ग है, बाकी ये दोनों करेक्ट है। आंसर हो जाएगा इसमें ओनली थर्ड सी। अधिकतम दस साल की कैद हो सकती है दोषी पाए जाने पर और पचास हजार का जुर्माना हो सकता है। हाल ही में भारत, श्रीलंका और मालदीव ने चौथी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार त्रिपक्षीय बैठक का आयोजन किया। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व हमारे एनएसए जो है national security adviser Ajit Doval ने किया था। इस बैठक की मेजबानी किस देश ने की है बताना है। बैठक की मेजबानी की है श्रीलंका ने, ऑप्शन नंबर ए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश में हर घर नल योजना को लॉन्च किया। इस योजना का उद्देश्य सोनभद्र मिर्जापुर जिले में 4.1 मिलियन से अधिक लोगों को पाइप से जलापूर्ति प्रदान करना है। कितना व्यय किया जाएगा इसमें? इसका परिव्यय है पचपन सौ पचपन करोड़ रुपए, double five double five crore. पच्चीस अप्रैल 2021 को लॉस एंजल्स में होने वाले तिरानवे एकेडमी अवार्ड्स, यानी कि जिनको ऑस्कर बोलेंगे हम लोग, भारत की ओर से किस मलयालम फिल्म को भारत की आधिकारिक एंट्री घोषित किया है 2020 की? तो ये है Jallikattu, Jallikattu, option number A. दूरसंचार विभाग की हाल ही की अधिसूचना के अनुसार जनवरी 2021 से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल करने के लिए कौन सा प्रीफिक्स नंबर डायल करना होगा? तो जीरो लगाना अब अनिवार्य है। अगर लैंडलाइन से आप मोबाइल से, मतलब लैंडलाइन फ़ोन से मोबाइल को कॉल कर रहे हैं तो। 23 अक्टूबर 2020 को डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा संयुक्त राष्ट्र की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ पर एक मेमोरी टिकट लॉन्च किया गया है। ठीक है, मतलब ये मेमोरेबल स्टैंप जिसको जारी किसने किया है हमको बताना है। स्मृति टिकट को जारी किया है मुख्य अतिथि इस कार्यक्रम के जो थे डॉक्टर एस जयशंकर। जहाज रानी मंत्रालय का नाम बदल करके बंदरगाह जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय रखा गया है नाम। ठीक है, और मुंबई में मझगांव डॉक में पांचवी स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी वागीर को लॉन्च किया गया है। दोनों सही है, आंसर हो जाएगा सी। आगे ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबड़े ने देश के पहले ई रिसोर्स सेंटर न्याय कौशल का उद्घाटन कहाँ पर किया है? ये पहला कंट्री का ई रिसोर्स सेंटर और वर्चुअल कोर्ट है ट्रैफिक और ट्रांसपोर्ट के लिए, जिसका नाम है न्याय कौशल। कहाँ पर खोला गया है? ये खोला गया है महाराष्ट्र नागपुर में, ऑप्शन नंबर ए।
ए यहाँ पर सही है। बढ़ते हम लोग आगे। सात NOVEMBER 2020 को यशवर्धन कुमार सिन्हा ने सीआईसी के पद को ग्रहण किया है। उन्होंने किसका स्थान लिया है ये बताना है। तो स्थान लिया है उन्होंने विमल जुल्का का। Option number C. Secure application for the internet नाम का एक सुरक्षित मैसेजिंग एप्लीकेशन किस देश की सेना ने लॉन्च किया है? तो इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया इसको। Secure application for internet, secure messaging application है ये। 24 NOVEMBER 2020 को किस राज्य सरकार ने कोविड 19 महामारी के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हिम सुरक्षा अभियान शुरू किया है? हिम सुरक्षा अभियान चलाया गया है हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद है कि आ, ये कोविड 19 सुरक्षात्मक मास्क और दस्तानों के लिए जो लिविंग गार्ड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ये किस पूर्व क्रिकेटर को बनाया है? तो ये है सौरव गांगुली, बीसीसीआई के प्रेसिडेंट सौरव गांगुली। कौन सा देश मासिक धर्म से जुड़े उत्पादों को मुफ्त करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? यह है स्कॉटलैंड, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है कि अफगानिस्तान सम्मेलन 2020 के बारे में सही कथन चुनिए। सम्मेलन का आयोजन जिनेवा से टेली कॉन्फ्रेंस के माध्यम से हुआ था। भारत के शिष्टमंडल को लीड किया था डॉक्टर एस जयशंकर ने, सही। और परिवर्तनकारी दशक 2015 से 2024 के दूसरे हिस्से के दौरान अफगानिस्तान के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की प्रतिबद्धता की पुष्टि करना इसका लक्ष्य था या उद्देश्य था कह सकते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें one two and three both correct, यानी कि आंसर नंबर डी हो जाएगा इसमें, ठीक है, सारे करेक्ट। मोबाइल आरटीपीसीआर प्रयोगशाला कहाँ पर आयोजित की जाएंगी? ये लॉन्च किया गया है नई दिल्ली में। मोबाइल आरटीपीसीआर टेस्ट अब हुआ करेगा दिल्ली में। और अभयम मोबाइल एप्लीकेशन कहाँ पर शुरू किया गया है सुरक्षा के लिए? आंध्र प्रदेश में। महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा के लिए अभयम मोबाइल एप्लीकेशन आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया है। अस्सीवें अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के केवड़िया में किया गया। सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? ये किया था रामनाथ कोविंद जी ने, ऑप्शन नंबर सी। असम के डिब्रूगढ़ में स्थित श्री गोपाल गौशाला नामक के गाय आश्रम ने 17 लाख रुपए की लागत से पूर्वोत्तर के पहले गाय अस्पताल का उद्घाटन किया है। इस अस्पताल का नाम क्या है बताना है आपको। अस्पताल का नाम है सुरभि आरोग्यशाला, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किसने अपना पहला डिजिटल एप्लीकेशन आनंदा लॉन्च किया है, जिसका नाम फुल फॉर्म है Atmanirbhar new agent Atmanirbhar agent new business digital application. ये किया है एलआईसी ने। भारतीय film Karkhanis Sanchi Wari ashes on a road trip को टोक्यो फिल्म फेस्टिवल में एंट्री मिली है। उसके बाद है कि इस फिल्म का निर्देशन मंगेश जोशी ने किया है, दोनों सही है, सी। उसके बाद है कि हाल ही में कौन सा देश दुनिया का चौथा ऐसा देश बन गया है जिसके पास अपना स्वतंत्र क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है, जो world wide radio navigation system के एक हिस्से के रूप में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा मान्यता प्राप्त है। इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा, कुछ भी इस पर पूछा जा सकता है। वैसे इनका इसका आंसर भारत है। भारत दुनिया का चौथा ऐसा देश बन गया है जिसका क्षेत्रीय navigation satellite system world radio navigation system के एक हिस्से के रूप में जो है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है। 19 नवंबर 2020 को विश्व शौचालय दिवस यानी जो है वर्ल्ड टॉयलेट डे के अवसर पर आवास एवं शहरी मामलों के राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने 243 शहरों में सफ़ाई मित्र सुरक्षा चैलेंज लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य ये था कि जो मैनुअल स्केवेंजिंग होती है, यानी कि सीवर में उतर करके एक व्यक्ति उसको साफ़ करता है, इसको रोकना और मशीन से सफ़ाई को बढ़ावा देना। तो आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two, C. हाल ही में किस राज्य सरकार ने अनाथ एवं बेसहारा बच्चों के लिए वात्सल्य योजना एवं समर्थ योजना की शुरुआत की है? ये शुरुआत की है वात्सल्य और समर्थ की राजस्थान ने। जम्मू कश्मीर के सीमा सुरक्षा बल ने आदित्य मेहता फाउंडेशन के साथ मिलकर एक पैरासाइक्लिंग अभियान इन्फिनिटी राइड 2020 की शुरुआत की है। श्रीनगर से शुरू होगा और 31 दिसंबर 2020 को कहाँ पर खत्म होगा ये बताना है। ये खत्म होगा कन्याकुमारी में। Option number A. Global warming से निपटने के लिए जापान ने जलवायु आपातकाल घोषित कर दिया, यानी क्लाइमेट इमरजेंसी। क्लाइमेट इमरजेंसी घोषित करने वाला किस नंबर का ये कंट्री बना है, आप हमको कमेंट करके बताइए। और सबसे पहले ये बताइए कि पहला कंट्री कौन सा था जिसने क्लाइमेट इमरजेंसी को घोषित किया था। तो पहला स्टेटमेंट सही है। उसके बाद है सिस्का ग्रुप ने राजकुमार राव को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। चाचा चौधरी नमामि गंगी परियोजना के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। ठीक है, तो तीनों ही सही है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा, ऑल ऑफ द अबव. हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की जयंती पर महिलाओं के लिए दादी नानी क्लिनिक का उद्घाटन किया है? दादी नानी क्लिनिक खुले हैं छत्तीसगढ़ में। रेलवे सुरक्षा बल ने ट्रेन यात्रा के दौरान महिला महिला यात्रियों की सुरक्षा प्रदान करने के लिए मेरी सहेली नामक एक नई पहल शुरू की है। मध्य प्रदेश के सभी जिलों में पोषित परिवार सुपोषित मध्य प्रदेश अभियान शुरू हुआ है। दोनों करेक्ट हैं, आंसर हो जाएगा इसमें both, both one and two. हाल ही में बेंगलुरु के बोरिंग और लेडी कर्जन मेडिकल कॉलेज और रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम बदल करके किसके नाम पर रखा गया है? तो Bowring and Lady Curzon medical college अब हो गया है Atal Bihari Vajpayee medical college, option number A. Master card और United States Agency for International Development USAID ने महिला वैश्विक विकास और समृद्धि पहल के तहत किस देश की महिला उद्यमियों के विकास के लिए और उनको उभरने में मदद करने के लिए प्रोजेक्ट किराना को समर्थन करने की योजना बनाई है। कुल मिलाकर लक्ष्य ये है कि प्रोजेक्ट किराना के तहत महिलाओं को यहाँ पर समर्थित किया जाएगा, जो लोग स्टार्टअप के तौर पर आना चाहते हैं सेल्स में। तो किस देश की पहल है ये प्रोजेक्ट किराना, ये हमको बताना है। तो ऑब्वियसली इंडिया की पहल है, ऑप्शन नंबर सी। ये रिवर्स क्वेश्चन यूपीएससी पूछ सकता है कि भारत की जो वुमेन स्टार्टअप को हेल्प करने वाली किराना पहल है उसको कौन सा ऑर्गेनाइजेशन समर्थन कर रहा है। तो एक तो मास्टर कार्ड है और दूसरा है यूसेड्स, यूनाइटेड नेशंस या United States Agency for International Development. Asia का पहला सौर ऊर्जा सक्षम कपड़ा मिल महाराष्ट्र के परभणी जिले में स्थापित किया गया है। ये पहला एशिया का सौर ऊर्जा सक्षम कपड़ा मिल है। परियोजना की स्थापना 100 करोड़ रुपए से हुई है और इसका नाम है इस मिल का जय भवानी महिला सहकारी मिल। तो आंसर हो जाएगा इसमें वन टू एंड थ्री, तीनों correct, one two and three सब करेक्ट। हाल ही में किस राज्य में बाल दिवस के अवसर पर दुनिया की अपनी तरह की पहली ट्रॉम पुस्तकालय स्थापित की जाएगी? और ट्रॉम मतलब क्या होता है कि पटरी बनाई जा, दी जाती हैं बीच सिटीज़ में और सार्वजनिक सड़कों पर छोटी छोटी पटरी जिसमें रेल के जैसा वाहन उसमें चलता है। तो ये कहाँ पर किया जाएगा? ऑब्वियसली जहाँ पर ट्रॉम ट्रेन पहले से है, बहुत पहले से, कोलकाता में। शो इंडिया टू इंडियंस, ये जो आ, भारत दक्षिण यात्रा शुरू हुई है, ये आर सी I R C T C ने शुरू की है। हैदराबाद और सिकंदराबाद से ये ट्रेन चलेगी 12 से 18 दिसंबर के बीच। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, ठीक। उसके बाद है कि हाल ही में खाद्य प्रसंस्करण और उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण एपीडा जो है इसने अनाउंस किया है कि तेजपुर की लीची को जीआई टैग दिया जाएगा। तो तेजपुर की लीची किस स्टेट को बिलोंग करती है? तो ये है असम की, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय मूल की न्यूजीलैंड की राजनेता प्रियंका राधाकृष्णन जो इकतालीस वर्षीय हैं, न्यूजीलैंड सरकार में मंत्री बनने वाली पहली भारतीय मूल की कीवी महिला बनी है। ठीक है, मतलब पहली भारतीय मूल की कोई न्यूजीलैंड महिला अभी यहाँ पर शामिल हुई है न्यूजीलैंड सरकार में मंत्री के तौर पर। तो उनका जन्म कहाँ पर हुआ था ये बताना है। इनका जन्म हुआ था चेन्नई तमिलनाडु में, option number A. Doctor Adam Liu को एग्जिम बैंक का ब्रिक्स आर्थिक शोध पुरस्कार का विजेता घोषित किया गया है, सही है। बोरुसिया डॉर्टमुंड के स्ट्राइकर एर्लिंग हॉलैंड ने 2020 का गोल्डन बॉय पुरस्कार जीता है। तो आंसर हो जाएगा इसमें सी, दोनों ही सही है। 29 अक्टूबर 2020 को किसने उभरती एवं विशिष्ट महिला शोधकर्ताओं को शोध एवं विकास गतिविधियों में प्रोत्साहन देने के लिए एसईआरबी पावर योजना की शुरुआत की है? शुरुआत की है स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने विवाद से विश्वास स्कीम योजना की भुगतान की तारीख को 31 दिसंबर 2020 से बढ़ा करके और कितना एक्सटेंड कर दिया है? इसको और बढ़ाया गया है 31 मार्च 2020 तक। सी। कोविरैप किस आईआईटी द्वारा विकसित एक अल्प लागत वाला कोविड 19 परीक्षण उपकरण है? तो कोविरैप डेवलप किया है आईआईटी खड़गपुर ने, ऑप्शन नंबर ए। 6 नवंबर 2020 को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने अपनी तरह की देश की पहली सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना का शुभारंभ किया है किस राज्य में? ये किया है अरुणाचल प्रदेश में, हम देख चुके हैं, ऑप्शन नंबर डी। सेचा समाधान मोबाइल ऐप जो है कहां पर जारी किया गया है? ये जारी किया गया है ओडिशा में। 18 नवंबर 2020 को किसके द्वारा गुजरात के हजीरा में आर ओ पैक्स टर्मिनल और हजीरा एवं घोघा के बीच आर ओ पैक्स फेरी सेवा वर्चुअल माध्यम से शुरू की गई? तो ये उद्घाटन इसका किया था वर्चुअल मोड में पीएम मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर सी। 26 नवंबर को हम मिल्क डे मनाते हैं, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, किसके बर्थ एनिवर्सरी के अवसर पर? वर्गीस कुरियन के बर्थ एनिवर्सरी पर, ऑप्शन नंबर ए है।
भारत में रामसर साइट्स जो हो चुकी हैं इकतालीस मेरे वीडियो बनाने तक। लोनार झील लेटेस्ट शामिल की गई है, सूर सरोवर और कीथम आगरा की तरफ से, कबरताल बेगूसराय बिहार से, आसन कंजर्वेशन सेंटर देहरादून उत्तराखंड से। भारत में रामसर साइटों का नेटवर्क अब पूरे साउथ एशिया में सबसे बड़ा हो चुका है। इकतालीस हैं लेटेस्ट। सबसे ज़्यादा किस स्टेट में बताइए आप कमेंट करके। और एकमात्र कहाँ पर है? क्या बिहार में है?